गुड मॉर्निंग, आदाब, प्रणाम, स्वागत है आप सभी का बिहार अड्डा में। सुबह के आठ बजकर दो मिनट हो गए हैं, अब तो तीन मिनट होने वाले हैं और मैं दो मिनट लेट हो गई हूँ। कोई बात नहीं, दो मिनट में तो चलता है। और आज हम करने वाले हैं सेट ए। आपको पता ही है बाकी सेट्स मुझे मिल नहीं रहे हैं, मिलेंगे तो मैं ज़रूर कराऊंगी। अभी सेट ए हाथ लगाए तो सेट ए ही कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का पेपर, जिसमें हम बात करने वाले हैं बीपीएससी के प्रीवियस ईयर पेपर पर और प्रीवियस ईयर पेपर में क्या-क्या चीज़ें आई हैं उस पर। तो आप सभी तैयार हैं ना? चलिए सभी लोग तैयार हो जाइए और हम पेपर कर लेते हैं, शुरुआत कर लेते हैं। एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए सभी लोग, ताकि सभी लोग आ जाएं। राधे राधे प्रणाम, राधे राधे प्रणाम। एक बार भैया लोगो लगा दीजिए, कहाँ से लगेगा ये? Thank you, धन्यवाद। Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. पता है मेरी, मेरी गुड नाइट हुई है चार बजे और मॉर्निंग हो गई है साढ़े छः बजे। तो मेरी मॉर्निंग थोड़ा जल्दी हो गई है और नाइट थोड़ा लेट से हुई थी, इसलिए उसका प्रभाव मेरे चेहरे पे दिख रहा होगा। कोई बात नहीं, चलेगा। आप लोगों के लिए मेहनत करना भी तो ज़रूरी है। आप तैयार हैं मुकुंद? बहुत बढ़िया, सभी लोग तैयार हैं। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शुरू कर लेते हैं पेपर। देखो ना, सभी लोग ध्यान देना। और हाँ, सभी बच्चे ना कॉपी में इसका आंसर शीट लिखते जाना, ठीक है। मैं जो जो बता रही हूँ वो सभी लोग लिखते जाना, साथ ही साथ लिखते जाएंगे, ठीक है। हाँ, ये पीजीटी का है, ये पीजीटी का है डायमंड जी, लेकिन चिंता मत करो, भले ही पीजीटी का है फिर भी <clears throat> आप लोगों के टीजीटी और पीजीटी के पेपर में बहुत ज़्यादा अंतर रहेगा नहीं, लगभग पचासी परसेंट सिलेबस आपका सेम है, ठीक है। चलिए चलिए, प्रणाम प्रणाम प्रणाम। ये सेट ए है पेपर फोर का, ठीक है। शुरू कर लेते हैं इसको। इसके शुरुआत के क्वेश्चंस तो आपके देखती हूँ क्वेश्चन कैसे हैं। The distance between Delhi and Agra is 200 kilometre, suppose you travelling. अच्छा, ये तो distance and travel and distance का मतलब डिस्टेंस का, स्पीड एंड डिस्टेंस का है। द वैल्यू ऑफ, ये आपका वो है पॉलिनोमियल और मोनोमियल वगैरह से प्रश्न है। How many three digit numbers are divisible by, easy तो है प्रश्न सारे। टेन परसेंट लॉस ऑन सेलिंग, ये प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन है। A pizza by boy delivered two fifth of, अच्छा ये तो फ्रैक्शन का क्वेश्चन है। अच्छा डेज वाला है, डेज वाला है, ठीक है। The cost of carpeting a room eighteen metre long with a carpet of seventy five metre, the breadth of the room, ये देखो, ये देखो, ये पैरामीटर से क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन जो है पैरामीटर से है, है ना। देखो सारे क्वेश्चन तो इजी हैं, आप लोग कर लोगे आसानी से। मैथ्स तो इजी दिख रही है मुझे। ये क्या है?
An isotropic source of two candela produces light flux equal to, भाई ये नहीं पता मुझे, ये तो साइंस में और साइंस में फिजिक्स में और केमिस्ट्री में, फिजिक्स में तो बिल्कुल डब्बा गोल है मेरा, फिर भी बायो तो मुझे बहुत पसंद भी है तो आती है। Two person and two complete task fifteen days, ये तो मैथ्स का ही क्वेश्चन है। The spray bottles uses used as window, ये भी देखो सारे प्रश्न तो इजी इजी से लग रहे थे मैथ्स वाले तो, बाकी मैथ्स थोड़ी पसंद भी है। In which city was the first Pune green hydrogen plant, भाई नहीं, जी के जी एस तो मुझे बिल्कुल नहीं आती, जी के जी एस तो मैं सीखने वाली हूँ। टीजीटी का अंशु अभी आया नहीं है कोई ना, टीजीटी का पेपर काफ़ी दिनों से हुआ नहीं है, लेकिन हाँ जहाँ जहाँ से मिलता रहेगा मैं करवाऊंगी, बेफिक्र रहो। हाँ मैथ्स हो जाएगा, है ना, मैथ्स हो जाएगा, रीजनिंग हो जाएगी, बस अटक जाती है तो जी के जी एस है। चलो देख लेते हैं कहाँ आ गए हम लोग, छब्बीस, और एक बार जल्दी से कूद कर पहुंच जाते हैं कहाँ पर, चालीस, ठीक है इकतालीस पे आ गए। अंग्रेजी में होगा ना ये, हिंदी में देख लेते हैं। हम्म म्यूजिक, ठीक है चलिए शुरू कर लेते हैं। चिंता मत करो संगीत मैजिक जी, ये प्रश्न पत्र मैं आप सभी को भेज दूंगी, ठीक है, बेफिक्र रहो, सबको पहुंचा दूंगी ये प्रश्न पत्र, देख लेना सभी लोग ये प्रश्न पत्र भी, बेफिक्र रहो, आप लोगों के लिए भी प्रश्न पत्र तो आप लोगों के लिए ही है, तो दिखा दूंगी आपको ये पेपर, ठीक है। चलो पहले प्रश्न से पढ़ना शुरू करते हैं, ध्यान से पढ़ेंगे और एक एक करके समझेंगे भी, ठीक है, एक एक करके समझेंगे और ध्यान से पढ़ेंगे। पहला प्रश्न क्या कह रहा है, कह रहा है नी सा म म प ग म स्वर समूह किस राग का सूचक है? भीम पलासी, बागेश्वरी, पटदीप, उपयुक्त में से एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। कौन देगा इसका उत्तर? नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। एग्जाम हॉल से पहले इजी लगेगा तो बाद में भी इजी लगेगा, बाद में कठिन नहीं लग सकता, ऐसा नहीं होता है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? दिख नहीं रहा है बच्चे, थोड़ा तो बढ़ाना पड़ेगा आपको ना आज। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। वैसे हम्म, हम्म, न सा मा मा प ग म, भीम पलासी दिख रहा है। क्या दिख रहा है? भीम पलासी। तो सीधी सी बात है, क्या हो जाएगा इसका उत्तर? ए हो जाएगा, है ना। भीम पलासी वो तो गाने में ही पता चल रहा है। जा जा रे अपने ने सा मा मा प ग म प ने सा, है ना, भीम पलासी दिख गया बिल्कुल। इसका उत्तर हो जाएगा ए। अगले प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं, ठीक है।
उत्तर लिख लेना सभी लोग ना साथ साथ। कह रहा है संचारी वर्ण किसे कहते हैं? मैंने आप लोगों को वर्ण पढ़ाए हैं, याद है? हाँ, जय माता दी, जय माता दी। हमने वर्ण पढ़े हैं ना, वर्ण हमने पढ़े हैं। वर्ण स्वरों के समूह को वर्ण कहते हैं, है कि नहीं? स्वरों का जो समूह होता है उसे वर्ण कहते हैं। अच्छा, ये वर्ण चार प्रकार के, कौन कौन से? स्थायी वर्ण, जिसमें एक एक वर्ण मतलब एक एक जो स्वर है आपका रुक रुक कर बोला जाता है, है ना? झनक झनक तुम मोरी बाजे पायलिया, बिल्कुल ठीक कहा सुमित, ठीक है। स्थायी हो गया। आरोही, अवरोही। भाई मेरी आवाज़ थोड़ी आज ख़राब दिख सकती है आप लोगों को, क्योंकि गला थोड़ा ठीक नहीं चल रहा है काफ़ी दिनों से, है ना। अवरोही और संचारी। देखो स्थायी में एक एक जो वर्ण होता है वो बिल्कुल रुक रुक कर बोला जाता है। आरोही में क्या होता है? आरोही में क्रम अनुसार आरोह में बोले जाते हैं, है ना। अवरोही में क्या होता है? अवरोही में आप लोगों का अवरोह में स्वर बोले जाते हैं। और संचारी में इन सब का मिश्रण होता है। तो संचारी वर्ण क्या हो जाएगा? देखो अगर ध्यान से देखोगे तो इसमें दिया है स्वरों का अवरोही क्रम, स्वरों का आरोही क्रम, स्वरों का शुद्धतम रूप और उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या होना चाहिए इसका उत्तर? उपयुक्त में से एक से अधिक। कारण बता रही हूँ क्यों। आरोही और अवरोही दोनों क्रम तो दिए हुए हैं, तो दोनों तो इसमें होते ही हैं, तो एक से अधिक तो इसमें आएगा ही। सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी, एक से अधिक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> चलो अगला देखो क्या है। अलंकार में कौन सा वर्ण प्राप्त होता है? अलंकार में किस प्रकार का वर्ण होता है? आरोही, अवरोही, स्थायी, उपयुक्त में से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। क्या होगा इसका उत्तर? जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा इसका उत्तर? यूनिक जीके जीएसजी, अभी एक बार नोटिफिकेशन आने दो तो कंफर्म हो जाएगा फिर, ठीक है। नोटिफिकेशन आ जाएगी तो बताऊंगी। क्या हो जाएगा? अलंकार में कौन सा वर्ण प्राप्त होता है? जल्दी से बताओ, फटाफट से उत्तर दो। अलंकार में कौन सा वर्ण? डी, क्योंकि अलंकार कैसा होता है? अलंकार में आरोह भी होती है और अवरोह भी होती है, दोनों क्रम होते हैं, तो इसका मतलब ये दोनों हो जाएगा। जब दोनों हो जाएगा तो एक से अधिक हो जाएगा। ये रहा डी। जैसे कि अलंकार में सा ग रे मा ग प म ध प नि ध सा, सा ध नि प ध म प ग म रे ग सा, आरोह भी आ गई, अवरोह भी आ गई, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, उपयुक्त में से एक से अधिक। आगे देखो, अगला प्रश्न देखो क्या कह रहा है। कह रहा है चार तीन दो चार तीन चार दो, ये श्रुति व्यवस्था किस ग्राम से संबंधित है? षडज, मध्यम, गंधार, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या होगा उत्तर? जल्दी से बताओ। हाँ बिल्कुल मुकुंद, बिल्कुल एलिजिबल हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सही कहा, आरोह अवरोह दोनों। जल्दी से उत्तर दो सभी लोग। <clears throat> क्या हो जाएगा? चार तीन दो चार तीन चार दो, ये श्रुति व्यवस्था किस ग्राम से संबंधित है? क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी से बताओ। अब देखो ध्यान देना। <clears throat> चतुष चतुष चतुश्चैव षडज मध्यम पंचमा, यानी कि सा म और प की चार चार श्रुतियां हैं। तिस्त्री ऋषभ धैवतो तो रे ध की तीन तीन श्रुतियां हैं, और द्वै द्वै निषाद गंधारो यानी कि ग और नी की दो दो श्रुतियां हैं। इस लिहाज से सा की चार, रे की तीन, ग की दो, म की चार, प की तीन, ध की चार और नी की दो। अब क्या यहाँ पर ये दिख रहा है? देखो नी की दो है लेकिन ध की तीन नहीं है, चार है। और प की क्या हो जाएंगी? प की तीन दे रखी है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा? गंधार ग्राम। जहां पर क्या हो जाए, गंधार ग्राम कह रही हूँ सॉरी, मध्यम ग्राम। कारण मध्यम ग्राम क्यों हो जाएगा? क्योंकि हमें पता है मध्यम ग्राम में एक प्रमाण श्रुति निकलती है, पंचम अपने स्थान को बदल लेता है, जिसकी वजह से धैवत की श्रुतियां ज्यादा हो जाती हैं और पंचम की कम हो जाती हैं। तो कौन सा हो जाएगा? मध्यम ग्राम हो जाएगा। ठीक है, षडज ग्राम तो होता ही है, चतुष चतुष चतुश्चैव वाला, ये तो षडज ग्राम है। चतुष चतुष चतुश्चैव षडज मध्यम पंचमा द्वै द्वै निषाद गंधारो <clears throat> तिस्त्री ऋषभ धैवतो। ठीक है, हाँ मध्यम हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, इसको लिख लो सभी लोग, कॉपी में लिख लो क्योंकि इसके आंसर्स नहीं मिल पाएंगे, है ना। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, देखो अगला देखो क्या कह रहा है, मध्यम ग्राम की कौन सी मूर्छना षडज से प्रारंभ हुई है? मध्यम ग्राम की कौन सी मूर्छना षडज से प्रारंभ हुई है? बताओ। सौवीरी, कलोपनता, शुद्ध मध्यमा, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। अभी पढ़े हैं हमने, पढ़े हैं ना मूर्छनाएं। लाइट थोड़ी सी कम कर दीजिए, दिख नहीं रहा बच्चों को, मैं आपको बहुत परेशान करती हूँ है ना, उसके लिए पहले से सॉरी। हाँ ठीक है, थोड़ी ज़्यादा हो गई, ठीक है,
दिखना भी चाहिए ना बिल्कुल भी।
हाँ क्या हो जाएगा? <clears throat> बिल्कुल सोलहवीं श्रुति पर आपका पा है, बिल्कुल बिल्कुल। मध्यम ग्राम की कौन सी मूर्छना, देखो षडज से जो शुरू होती हैं वो दोनों शुद्ध होती है, ठीक है। अब जैसे कि अगर मैं बात करूं आपकी किसकी, षडज ग्राम की, तो वो पंचम वाली, पंचम से शुरू होती है, ठीक ऐसे करके मतलब, तो यहाँ क्या हो जाएगा, शुद्ध मध्यमा सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका सही उत्तर होगा। अगले प्रश्न पर आते हैं। शारंगदेव संगीत रत्नाकर के अनुसार कंप के आधार पर गमक के कितने प्रकार हैं? कंप के आधार पर गमक के प्रकार पूछे हैं, चार, छः, पंद्रह, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या हो जाएगा उत्तर? जल्दी से बताओ सभी लोग, फटाफट से उत्तर दो।
हम्म, अब लाइट ठीक है, चलो। और भाई मैं देख रही हूँ सब पढ़ने में तो मग्न है, लेकिन एक एक लाइक करने में एक एक सेकंड लगेगा। ऐसे बस टप से ऐसे टैप करना है, बस हो जाएगा। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। देखो ये अभी तक जितने भी प्रश्न हमने देखे हैं लगभग लगभग सारी चीजें हमने कर हम कर चुके हैं एक एक बार, सिर्फ रिपीट करने की देर है, है ना। अभी जो लास्ट पेपर हुआ है ये वही है। सोचो पीजीटी का पेपर ऐसा है, टीजीटी का कैसा होगा। क्या हो जाएगा उत्तर? पंद्रह, बिल्कुल सही बात, पंद्रह होंगे। अब कोई सोचेगा छह भी हो सकते हैं, नहीं छह, बहुत सारे लोग मानते हैं कि कंपन के आधार पर छह होते हैं, नहीं, अरे कंपन तो आधार ही है गमक का, है कि नहीं है भाई। कम बात क्या कही है शारंग देव जी ने, कंप से ही गमक उत्पन्न हो रहा है। हम संगीत रत्नाकर पढ़ेंगे तो उसमें बताया जाएगा, क्या हो जाएगा कि कंप से, कंपन से ही क्या क्या उत्पन्न हो रहा है, गमक उत्पन्न हो रहा है। तो पंद्रह प्रकार बताए उन्होंने कुल, ठीक है। चलो अगले प्रश्न पर आते हैं। कह रहा है देखो प्रश्न ज्यादातर मैंने कहा था ना इजी टू मॉडरेट होंगे, देखो इजी टू मॉडरेट ही हैं, कठिन प्रश्न कम ही हैं। अगर मध्य लय में एक सेकंड में एक मात्रा बोली जाती है तो चार सेकंड में एक मात्रा को बोलने की लय क्या कहलाएगी? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, कंप का मतलब होता है कंपन, हिलना। विलंबित लय कहलाएगी, मध्य कहलाएगी, द्रुत कहलाएगी, उपयुक्त में से एक से अधिक कहलाएगी, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या कहलाएगी बताओ जल्दी से। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, जल्दी से बताओ उत्तर क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, फटाफट से बताइए क्या हो जाएगा इसका उत्तर। विलंबित, very good, good morning, good morning. अगर मध्य लय में एक सेकंड में एक मात्रा बोली जाती है तो चार सेकंड में, देखो एक सेकंड में एक मात्रा मतलब ये प्रति सेकंड जब एक मात्रा होती है तो ये मध्य लय होती है। इससे अगर एक सेकंड में एक से ज्यादा मात्राएं बोली जाए तो वो द्रुत हो जाएगी, और अगर एक ही मात्रा के लिए आप समय बढ़ा दो तो वो विलंबित हो जाएगी। अब मात्रा के लिए, एक मात्रा के लिए कितनी भी बढ़ाओ सेकंड, दो भी बढ़ाओगे तब भी विलंबित, तीन बढ़ाओगे तब भी विलंबित, चार बढ़ाओगे तब भी विलंबित, तो कुल दिक्कत क्या, मतलब कुल क्या रह जाएगी, वो विलंबित रह जाएगी। तो सही उत्तर ए हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखो क्या कह रहा है, कह रहा है मूर्छना किस पर आधारित होती है? मूर्छना किस पर आधारित, स्वर पर, ग्राम पर, श्रुति पर, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। अब मुझे याद रखना, मैंने एक थोड़ी सी छोटी पहले एक चीज़ बताई थी कि भाई एन सी ई आर टी और आपका जो एन आई ओ एस है, ये जो पुस्तकें हैं आपके बहुत काम आने वाली हैं, आसान होती हैं और काम आने वाली हैं, ठीक है ना। <clears throat> आरती टीजीटी वाले का बच्चे पेपर ही नहीं हुआ तो कैसे लाऊंगी?
चलो बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। मूर्छना किस पर आश्रित? मूर्छना पढ़ाया था तो मैंने बताया भी था कि मूर्छना किस पर आश्रित होती है, और ग्राम स्वतंत्र होता है, ग्राम किसी पर आश्रित नहीं होता। बहुत सारे लोग सोचते हैं ग्राम मूर्छना पर आधारित, क्यों आधारित? मूर्छना किससे बनी है? ग्राम से बनी है, लेकिन ग्राम क्या मूर्छना से उत्पन्न हुआ है? नहीं, तो वो आश्रित नहीं होगा। ठीक है, जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। हाँ बिल्कुल विस्तार से बताऊंगी, जो विस्तार से बताने वाली चीज है वो विस्तार से भी बताऊंगी, बस ध्यान से सुनते रहो। क्या हो जाएगा? <clears throat> कोई बात नहीं, मैं कोशिश करूंगी आपको चीजें प्रोवाइड कराऊं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। मूर्छना किस पर आश्रित? ग्राम पर। देखो स्वर पर आश्रित तो वो तो होती है, लेकिन यहाँ मानेंगे नहीं, यहाँ हम वो देखेंगे जो परिभाषित है। तो श्रुति और स्वर नहीं मानेंगे, ग्राम मानेंगे। ठीक है, ग्राम से ही मूर्छनाएं, मूर्छनाओं का विकास होता है। प्रति ग्राम से सात मूर्छनाओं का विकास होता है, इस लिहाज से कुल इक्कीस मूर्छनाएं हैं। कुल मूर्छना कितनी है? कुल है इक्कीस, लेकिन प्रचलन में कितनी थी? प्रचलन में मानी गई चौदह, क्योंकि गंधार ग्राम को विलुप्त मान लिया गया, स्वर्गवासी मान लिया गया। ठीक है, अगला प्रश्न देखो क्या हो जाएगा। चार विभाग वाली ताल का नाम, तीव्रा, सूलताल, आड़ाचार ताल, इनमें से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से उत्तर क्या होगा। <clears throat> फटाफट से बताओ। हाँ बिल्कुल, स्वर से श्रुति से स्वर, नाद से श्रुति, श्रुति से स्वर, स्वर से ग्राम। ग्राम या आज के समय का सप्तक। ग्राम वैसे स्वतंत्र माने जाते हैं क्योंकि ग्राम का ऐसे तो ग्राम की उत्पत्ति हुई तो स्वर से ही है, पूरे संगीत की उत्पत्ति स्वर से हुई है, लेकिन अगर ऐसे कहने लगो ना कि इन्हीं से ये निकलकर बने, ऐसा नहीं, ऐसा मानते नहीं है। ऐसे तो फिर ये भी मान सकते हैं कि वर्ण से ग्राम बने हैं, क्योंकि वर्ण में क्या होता है, क्रम होता है, मतलब वर्ण में स्वरों का समूह होता है। तो बताओ क्या हो जाएगा उत्तर? इनमें से कोई नहीं और कोई? देखो तीव्रा ताल में होते हैं तीन विभाग। कितने विभाग? तीन विभाग। अगर मैं सूलताल की बात करूं तो सूलताल में कितने विभाग होते हैं? पांच विभाग होते हैं। कितने विभाग? पांच विभाग। और अगर मैं बात करूं आड़ा चार की तो कितने विभाग? सात विभाग होते हैं। कितने हो जाएंगे? सात विभाग हो जाएंगे। तो इनमें से किसी में भी चार विभाग नहीं है। कितने नहीं है? चार विभाग। तीन ताल में चार विभाग होते हैं, तो तीन ताल यहाँ दिखती तो हम लगा लेते। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, इनमें से कोई भी ऐसी ताल नहीं है जिसमें चार विभाग होते हों। ठीक है, चलिए आगे अगला प्रश्न देखिए क्या हो जाएगा। क्या कह रहा है अगला प्रश्न? किस ताल के सभी विभागों में मात्राओं की संख्या अलग होती है? देखो ताल से प्रश्न अच्छे खासे हैं, और एक प्रश्न तो मैं देख रही थी कि रिपीट था, है ना, एक प्रश्न तो इसमें से रिपीट भी मुझे दिखाई दिया। कह रहा है किस ताल के सभी विभागों में मात्राओं की संख्या भिन्न होती है। दो तरह की तालें होती हैं, एक होती है समपदी ताल एक होती है विषमपदी ताल, ठीक। विषम मतलब मैच नहीं कर रहे हैं, और पद का मतलब आपको पता ही है, पद का मतलब विभाग से है, विभाग में मात्राओं से है। समपदी मतलब हर विभाग में समान पद, समान स्वर हूं, ठीक। अब देखो यही यही कहा जाता है अक्षर। कर्नाटकी संगीत में क्या कहते हैं इसी मात्रा को? अक्षर कहते हैं। जैसे कि मैंने कल बताई थी ना, चौबीस अक्षर की ताल, चौबीस अक्षर वाली ताल। किस ताल के सभी विभागों में मात्राएं भिन्न होंगी? तिलवाड़ा, झपताल, धमार, इनमें से एक से अधिक या एक, इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा उत्तर? धमार ताल का मैंने आपको बताया ही था, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? धमार हो जाएगा, बिल्कुल ठीक। क्या हो जाएगा सही उत्तर? धमार इसका सही उत्तर हो जाएगा। तिलवाड़ा में पता है चार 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 है ना, झपताल में हमें पता है कितनी होती है, दो तीन दो तीन, ठीक। तिलवाड़ा की तो ये तो संपत्ति हो जाएगी चार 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 और दो तीन दो तीन, तो ये तो मिश्रित पदी ताल है। मिश्रित पदी भी कह लेते हैं, और मिश्रित पदी खैर दोनों होती है, विषम पदी भी होती है, और जिसमें मात्राएं एक पैटर्न में चल रही है उसको भी मिश्रित पदी कह देते हैं, ठीक है। हाँ, तो क्या हो जाएगा? तिलवाड़ा तो हो जाएगी संपदी, ये आपकी दो तीन दो तीन का पैटर्न फॉलो कर रही है, तो ये भी बिल्कुल विषमपदी नहीं है, इसके भी दो दो पद मिल रहे हैं, तो क्या हो जाएगा? धमार हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी? धमार हो जाएगी। कैसे? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, धमार कैसे है? धमार में पांच तीन पांच दो तीन चार का होता है। किसका? पांच दो तीन चार का रेशो होता है, मतलब कि मात्राओं में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा धमार। अगला देखो, कह रहा है भैरव का संप्रकृति राग। भैरव मैंने आप लोगों को कराया है, यूट्यूब पर ही हमारा भैरव हुआ है, हुआ है ना। भैरव का संप्रकृति राग, नट भैरव, कलिंगड़ा, अहीर भैरव, उपयुक्त में से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। कलिंगड़ा में तो ऐसा होता है कि आपका, हाँ कलिंगड़ा, ठीक है, उत्तर ही निकल गया मुंह से। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। देखो कोई भी, एक तो कोई भी बच्चा परेशान ना हो कि टीजीटी का पेपर नहीं आया, टीजीटी का पेपर काफ़ी दिनों से हुआ नहीं है, ठीक है, पीजीटी का हुआ है अभी हाल फिलहाल में, तो चिंता मत करो, टीजीटी का होगा तो टीजीटी का भी मैं करा दूंगी, वो कोई दिक्कत नहीं है, पेपर जो भी मिलता रहेगा मैं कराऊंगी, ठीक है। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, फटाफट से बताओ, जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा उत्तर। बी। देखो भैरव का संप्रकृति राग है कलिंगड़ा, क्या हो जाएगा? कलिंगड़ा। जब गाया जाता है तो इसमें ऐसा दिखाई दे, मतलब भैरव जैसे अंग दिखाई देते हैं इसमें भी।
संगीत रत्नाकर के शुरू के जो चौदह श्लोक हैं उनमें किनका वर्णन किया गया है? संगीत रत्नाकर का, लेखक का, लेखक और आश्रयदाता का, उपयुक्त में से एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। आश्रयदाता तो पता है ना आप लोगों को क्या होता है, जिसने आश्रय प्रदान किया हो, मतलब अपने यहाँ पर पहले होता था ना राजाश्रय मिल जाता था, कोई राजा अपने यहाँ रख ले गायक, दरबारी गायक, तो वो राजाश्रय कहलाता था। तो मतलब आश्रय किसने दिया उसके बारे में, लेखक के बारे में, और लेखक के बारे में या संगीत रत्नाकर का परिचय है, क्या दिया हुआ है, या इनमें से कोई नहीं है एक से अधिक। <clears throat> जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। हाँ रोशनी कराऊंगी, चिंता मत करो। जल्दी से बताओ क्या होगा, फटाफट से बताओ, जल्दी से बताओ। एक से अधिक कैसे, जल्दी बताओ कैसे एक से अधिक। चेयर क्यों नहीं है यार, जल्दी से बताओ उत्तर क्या होगा। बिल्कुल एक से अधिक। क्यों हो जाएगा एक से अधिक? क्योंकि देखो लेखक ने अपना परिचय दिया, कहाँ से थे, उनके पिता कश्मीर से थे, बाद में वो लोग फिर कहाँ आ गए, दक्षिण में आके बस गए। उनकी चीज़ों में भी दक्षिण वाली चीज़ें दिखाई देती हैं। जब आप पढ़ोगे संगीत रत्नाकर के विषय में तो आपको लगेगा कि संगीत रत्नाकर में दी गई चीज़ें ग्राम राग वगैरह हैं और काफ़ी सारी चीज़, ताल हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसका प्रभाव, जिस पर दक्षिण का प्रभाव आपको दिखाई देगा। ऐसा लगेगा कि आप दक्षिण की चीज़ें पढ़ रहे हो। काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो दक्षिण से मैच करते हुए दिखती हैं संगीत रत्नाकर की। बाकी बहुत सारे ऐसे, ऐसे वो भी हैं, बहुत सारे ऐसे लेखक हैं जो कहते हैं, कर्नाटकी संगीत के लेखक या आजकल के जो कर्नाटकी संगीत वाले हैं, कि हमारी चीज़ें प्राचीन चीज़ों से मिलती हैं। नहीं, भरत की चीज़ें या फिर कर्नाटक संगीत की चीज़ें या पुरानी चीज़ें नहीं मिलती, बहुत सारा अंतर है। तो इससे ये पता चलता है कि हमारा जो मूल ग्रंथ है, हमारी जो मूल चीज़ें हैं वो और पुरानी चीज़ें वो अंतर में हैं थोड़ी सी। मूल जो पुरानी चीज़ें हैं वो और कर्नाटकी संगीत की जो चीज़ें हैं उनमें फ़र्क है, ठीक है। तो क्या हो रहा है, संगीत रत्नाकर के प्रा-, प्रारंभिक जो चौदह श्लोक हैं, जो पहले ही सप्ताध्यायी कहा जाता है ना इसको, सात अध्याय हैं, तो संगीत रत्नाकर का, लेखक का और लेखक और आश्रयदाता का, मतलब उन्होंने एक मूल परिचय दिया है इन चीज़ों का। तो सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक, ठीक है। चलो अगले प्रश्न पर आते हैं। क्या कह रहा है अगला प्रश्न? कौन सा राग मध्यकालीन राग है? केदार, देस, भीमपलासी, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। हाँ, शारंग देव ने अपना परिचय दिया है, कहाँ उनको आश्रय मिला उसका परिचय दिया है, मतलब बहुत सारी चीजों के बारे में, छोटी छोटी चीजों के बारे में बताया है, स्वयं के बारे में और स्वयं के आश्रय के बारे में ज्यादा बात की है, ठीक है। जल्दी से बताइए क्या होगा। नहीं, नौ, आठ से दस तो रोहित यहीं पर हो रहा है, तो अलग से कैसे होगा?
ठीक है, शाम को तीन बजे आपकी क्लास होगी, रात को नौ बजे आपकी क्लास होगी। मैं कोशिश करूंगी कि आप लोगों को एक संगीतज्ञ आज करा दूं। हाँ बिल्कुल, जल्दी से बताओ, फटाफट से बताओ क्या हो जाएगा। कौन सा मध्यकालीन राग है? देखो, केदार, देश, भीम पलासी, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। अगर इस प्रश्न का उत्तर देखा जाए तो सीधे सीधे आपको समझ में आ रहा होगा कैसे। इसका उत्तर होना चाहिए भीम पलासी। बारह से तीन के बीच में गाया जाता है लगभग। कैसे? दोपहर के बारह से तीन के बीच का जो समय होता है वो लगभग कैसा होता है? कैसा होता है? दिन का तीसरा प्रहर कहा जाता है। वो क्या कहा जाता है? दिन का तीसरा प्रहर, दिन का तीसरा प्रहर कहा जाता है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? भीम पलासी हो जाएगा। ठीक, अच्छा एक चीज और, देश कब गाया जाता है और केदार कब गाया जाता है? केदार तो क्या लगता है इसमें? तीव्र मा लगता है ना, केदार में तीव्र मा का प्रयोग होता है केदार में। तो ये तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका उत्तरांगवादी राग नहीं है, वैसे ये पूर्वांगवादी ही है, लेकिन शाम को गाया जाता है, मतलब संध्या काल के समय पर गाया जाता है। मैंने आपको बताया था ना, अध्वदर्शक स्वर माँ, शाम के समय में जो गाए जाने वाले राग होते हैं उसमें तीव्र माँ लगता है, सुबह के समय में जो गाए जाने वाले राग होते हैं उसमें शुद्ध माँ लगता है। तो इसमें तीव्र माँ लग रहा है, तो ये तो शाम को, यानी कि लगभग लगभग रात्रि के प्रथम प्रहर में। तो क्या हो जाएगा सही उत्तर? रात्रि का प्रथम प्रहर। ये कब गाया जा रहा है? रात्रि का प्रथम प्रहर, इसका क्या हो जाएगा? गायन समय हो जाएगा। और अगर आप देश देखेंगे तो देश तो आपको पता ही है कब गाया जाता है, रात के दूसरे प्रहर में गाया जाता है देश, रात्रि का द्वितीय प्रहर। ठीक है, तो ये तो उत्तर हो ही नहीं सकता, तो सही उत्तर केवल एक ही बचता है, भीम पलासी, जिसका गायन समय दिन का दूसरा प्रहर है, तीसरा प्रहर है। क्या हो जाएगा? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, एकदम सही बात, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। नहीं, छह बजे वाली क्लास अमृत आज नहीं होगी, आज और कल आपकी छुट्टी रहती है। ठीक है, तो ये हो जाएगा सही उत्तर। इसका उत्तर लिख लेना भाई, ठीक है, इसका उत्तर लिख लेना। हाँ बिल्कुल, दोपहर को दिन का तीसरा प्रहर कहा जाता है। तीन बजे से छह बजे तक का जो समय होता है वो दिन का चौथा प्रहर होता है। ठीक है, इसीलिए कहते हैं परमेल प्रवेशक राग जो गाए जाते हैं वो कब होते हैं? लगभग लगभग संध्या का, मतलब जब दो प्रहर आपस में मिल रहे हों उस समय पर ज्यादा परमेल प्रवेशक, क्योंकि ऐसा होता है ना कि फला फला अगर प्रहर की बात करोगे, जब मैं आपको रागों का समय सिद्धांत पढ़ाऊंगी तो बताऊंगी कि फला प्रहर में फला प्रहर से अगर आओगे तो आपको अलग थाट मिलेंगे, तो इस तरह की चीजें होती हैं। तो तभी ज्यादातर जो आपको ऐसे राग दिखाई देंगे जो पलमेल परमेल प्रवेशक होंगे वो एक प्रहर से दूसरे प्रहर के बीच में दिखाई देंगे, या जैसे संध्या काल आ रहा हो तब सुनाई देगा। ठीक है, चलो, हाँ आज ऐप पर क्लास नहीं होगी, ठीक है, आज ऐप पर क्लास नहीं होगी। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अब देखो ये क्या बात हो जाएगी, भीम पलासी इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न देखो क्या कह रहा है, संगीत रत्नाकर में मार्ग रागों के अंतर्गत राग वर्ग में रागों की संख्या कितनी है? मार्ग राग, मार्ग रागों की बात हो रही है सिर्फ। दस, बीस, तीस, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। वो कुल राग नहीं पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है? मार्ग राग। ठीक है, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दो। देखो ऐसे ना, छह से नौ, नौ से बारह, बारह से तीन, तीन से छह, ऐसे करके बारह घंटे हो जाएंगे। फिर छह से फिर नौ, नौ से बारह, बारह से तीन, तीन से छह, ऐसे करके होता है। ठीक है, तीन तीन घंटे के प्रहर होते हैं और दिन में कुल आठ प्रहर होते हैं। सही है, चलो बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से बताओ उत्तर क्या होगा। तीस, बिल्कुल ठीक, तीस इसका सही उत्तर होगा। और कुल राग उन्होंने कितने बताए हैं? कुल राग बताए हैं दो सौ चौसठ। कितने बताए हैं? दो सौ चौसठ कुल राग बताए हैं। ठीक है, दिन के जितने रात के भी उतने ही, जब दिन में घंटे बारह तो रात को भी बारह, तो कितने प्रहर? दिन में भी चार प्रहर और रात में भी चार प्रहर। ठीक है, चलो हाँ नहीं बताऊंगी बताऊंगी यू कुमार जी, बिल्कुल बताऊंगी। ठीक है, तीस इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे आते हैं। प्रश्न कह रहा है निशंक वीणा का उल्लेख किस ग्रंथ में प्राप्त होता है? मैंने अभी आपको पढ़ाया नहीं है, प्राचीन काल में मैं मैंने आपको अभी तक वैदिक काल अच्छे से पढ़ाया नहीं है, तो वैदिक काल के विषय में मुझे बताना बाकी रहता है। इस प्रश्न का उत्तर आप अभी तो अपने बुद्धि विवेक से ही दीजिए। संगीत रत्नाकर, नाट्यशास्त्र, संगीत पारिजात, उपयुक्त में से एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। नहीं तीस होगा भाई, तीस होगा। ठीक है, ग्राम राग तीस, आ, मतलब ग्राम राग कह रही हूँ, मार्ग राग तीस बताए गए हैं। क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। <clears throat> जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजिए, जल्दी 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 जल्दी। निशंक वीणा का उल्लेख कहाँ मिलेगा? संगीत रत्नाकर में मिलता है। कहाँ मिलता है? संगीत रत्नाकर में मिलता है। हालांकि इस प्रश्न को मैं रोकूंगी, ठीक है, इस प्रश्न को मैं रोकूंगी क्योंकि इस प्रश्न के बारे में थोड़ा सा मुझे डाउट है, निशंक वीणा के बारे में मुझे थोड़ा सा डाउट है, तो इस प्रश्न को मैं रोकूंगी।
क्योंकि मैंने निशंक वीणा के बारे में और भी सुना है, ठीक है। मुझे कंफर्म कर लेने देना, क्योंकि दो अलग अलग जगह मैंने अलग अलग चीज़ें सुनी है, तो मुझे थोड़ा सा रुकना पड़ेगा। निशंक वीणा के बारे में बिल्कुल ठीक, निशंक वीणा के बारे में मैंने नाट्यशास्त्र में भी पढ़ा है, ठीक है। तो मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, संगीत रत्नाकर और नाट्यशास्त्र दो अलग अलग जगह अलग अलग चीज़ें दी गई हैं, मुझे रुकना पड़ेगा थोड़ा सा इस बारे में, ठीक है। और इस प्रश्न को मुझे याद दिला देना एक बार ना, इस प्रश्न को मुझे कल, कल से मेरा मतलब है सोमवार को जब मैं क्लास लूंगी आपकी तीन बजे वाली, तब मुझे एक बार याद दिला देना, ठीक है। हाँ, इस प्रश्न को एक बार याद दिलाना। मेरे हिसाब से इसका उत्तर नाट्यशास्त्र भी हो सकता है, तो इसके लिए मुझे थोड़ा सा रुकना पड़ेगा। अभिषेक बताऊंगी मार्ग राग के बारे में, मैं अच्छे से ना संगीत रत्नाकर पढ़ाऊंगी तो सारी चीजें बताऊंगी आपको, ठीक है। एक दिन क्लास लूंगी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। देखो डाउट इसलिए क्योंकि संगीत रत्नाकर और नाट्य, मैंने एक जगह नाट्यशास्त्र भी पढ़ा है, मैं इसको कंफर्म करूंगी, उसके बाद मैं आप लोगों को पक्का करूंगी, ठीक है। मेरे हिसाब से इनमें से नाट्यशास्त्र भी हो सकता है, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ इसमें, मैंने दो अलग अलग जगह देखा, तो मैं आपको बिल्कुल, हाँ नहीं वो ठीक है कि उनका नाम निशंक था, वो एक अलग चीज़ है। हाँ मैं मैं समझ रही हूँ, मैं समझ रही हूँ, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको एक से ज़्यादा जगह मिलेंगी नहीं चीज़ें, मिलेंगी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं इसके बारे में आपको बताऊंगी। अगला देखो, काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं ना जिनमें बदलाव भी हुए हैं, काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको एक से अधिक जगह देखने को मिल जाएंगी। हाँ वो एक अलग बात है कि हर किताब में नहीं मिलेंगी। नहीं आज तीन बजे क्लास होगी, लेकिन आज तीन बजे मैं आप लोगों को थ्योरी कराऊंगी, ठीक है। आज तीन बजे मैं आपको प्रश्न नहीं कराऊंगी, ठीक है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आंसर की मैं संगीत रत्नाकर दिया वो ठीक है रजनीश, मैं मान रही हूँ। आंसर की में बहुत सारे उत्तर ऐसे हैं, जैसे कि गमक के बारे में पंद्रह गमक दे रखे हैं, तो बहुत सारी चीजें हैं जो अलग अलग है, है ना, बहुत सारी चीजें हैं। म प ध प म स्वर किस राग के सूचक? भीम पलासी, केदार, बिहाग, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से बताओ। मैं बत, मैं मान रही हूं कि संगीत रत्नाकर में दिया है, लेकिन संगीत रत्नाकर के अलावा भी एक चीज है जो आपको, मतलब मैं आपको स्रोत बताऊंगी, स्रोत कहाँ पर दिया हुआ है। असल में है क्या कि संगीत के साथ सबसे बड़ी समस्या ये है, अलग अलग जगह पर आपको एक से ज़्यादा चीज़ें मिलेंगी देखने को, इसलिए कह रही हूँ कि थोड़ा रुकना। मैंने नाट्यशास्त्र के कुछ एक अलग अलग अध्याय देखे हैं नाट्यशास्त्र के ही, तो वहाँ मैंने, मुझे ऐसा कुछ याद है कि मैंने निशंक वीणा के बारे में शायद कुछ पढ़ा है, ठीक है। तो इसीलिए कह रही हूँ कि सिर्फ की पर भी विश्वास नहीं कर सकते हैं, की बदलने में दो मिनट लगती हैं, और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत सारे लोगों ने क्लेम नहीं की होंगी, ठीक है। चलो मा प ध प म क्या हो जाएगा जल्दी से बताओ। सा रे सा मा प ध प म सा रे सा कान्हा रे नंद नंदन परमानि कंदन हे दुख भंजन कान्हा रे सा रे सा सा मा मा रे सा मा प ध प मा मा रे सा मा प ध प मा मा रे सा, आ गया ना वही, तो क्या हो जाएगा? केदार इसका सही उत्तर होगा। क्या होगा? केदार। ठीक है, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? केदार इसका सही उत्तर होगा। बस थोड़ा सा याद रखने की जरूरत है, अगर आपको दो चार दो चार ऐसे ऐसे अलग अलग स्वर संगतियां याद होंगी तो हो जाएगा। मैं जब आपको राग कराऊंगी याद तो कोशिश करूंगी गा कर याद कराऊं, आप गा कर ही याद करना। और मैं कोशिश करूंगी कि इनकी ना कुछ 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 ताने जो मुख्य राग हैं, जैसे बिहाग आया, जैसे केदार पूछा, भीमपलासी पूछा, बागेश्वरी पूछ सकता है, भूपाली पूछ सकता है, यमन पूछ सकता है, वो आपसे कठिन राग नहीं पूछेगा, स्वर संगतियों में वो आपको आसान राग देगा। ठीक है, तो इसलिए थोड़ा सा आप लोगों को याद रखना है। <clears throat> क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? केदार हो जाएगा। ठीक है, मैं आप लोगों को स्वर संगतियां बता दूंगी। स्वर संगतियां होती कुछ नहीं है, विशेष स्वर समुदाय होते हैं जो किसी राग में प्रयोग किए जाते हैं। जगह जगह पर तान में प्रयोग कर लेंगे, आलाप में प्रयोग कर लेंगे, आरोह अवरोह में दिख जाएंगे, ऐसे करके होगा। ठीक है, <clears throat> जैसे वो है आ, कामोद है, कामोद में प्रयोग होता है, जैसे का करे जाने ना दूंगी, <clears throat> सा रे सा सा मा मा रे सा मा प धा प मा मा रे सा, नहीं ये तो इसका आ गया केदार। यही दिक्कत है कामोद केदार में, बहुत सिमिलर लगते हैं। सानी सा धानी सा रे सानी धा प मा प धा प मा मा रे सा कान्हा रे, अब दिमाग में वही चढ़ रहा है। ठीक है, तो इस तरह की चीजें हैं। उत्तर हो जाएगा बी। अगला देखो, संगीत पारिजात ग्रंथ में गीत वाद्य या नृत्य किसके अंश प्राप्त नहीं हुए? गीत वाद्य नृत्य उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या हो जाएगा उत्तर? syllabus में देखो आपके राग बहुत सारे होंगे, ग्रेजुएशन मास्टर्स के सबके राग मिलेंगे, लेकिन पूछे नहीं जाएंगे, ये कंफर्म है। पूछे आपसे आसान बुक आसान ही प्रश्न जाएंगे। ठीक है, जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। हाँ मैं समझ रही हूँ, मैं समझ रही हूँ, मैं समझ रही हूँ। <clears throat> जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। <clears throat> क्या हो जाएगा सही उत्तर? संगीत पारिजात में देखो, जब संगीत पारिजात मैं कोशिश करूंगी कि या तो आज रात को नहीं तो कल रात को आपको संगीत पारिजात पढ़ा दूं, एनसीईआरटी की बुक से कम से कम पढ़ा दूं, ताकि आपके दिमाग में ना थोड़ी सी चीजें क्लियर रहें, है ना। तो संगीत पारिजात में गीत के बारे में बताया है, वाद्य के बारे में बताया। याद है मैंने दो दो कांड बताए थे, याद है? संगीत पारिजात दो हिस्सों में लिखी गई है, बताई थी। एक तो गीत का गीत वाला कांड था और दूसरा आपका वाद्य वाला कांड था। नृत्य के बारे में बात नहीं की गई है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। नृत्य के बारे में इसमें बात नहीं की गई है। मैंने इस तरह के प्रश्न पूछे भी गए थे, है ना। इस तरह के प्रश्न मैंने तीन बजे वाली क्लास में अभी कुछ दिन पहले पूछे थे संगीत पारिजात के बारे में, याद होगा, है ना। चलिए <clears throat> अगला देखो, चतुर पंडित किसे कहते हैं?
चतुर पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर, शारंगदेव, भातखंडे, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या हो जाएगा? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, एकदम ठीक एकदम ठीक। जल्दी से बताओ। हाँ हाँ हाँ, जल्दी से बताओ। हाँ दो भाग में है, बिल्कुल ठीक। चतुर पंडित किसे कहते हैं? शारंगदेव, विष्णु दिगंबर पलुस्कर, भातखंडे, या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। हमें पता है भातखंडे जी को चतुर पंडित के नाम से जाना जाता है। मैं तो जब भी आप लोगों को भातखंडे संगीत शास्त्र पढ़ा रही होती हूँ तब चतुर पंडित जी का नाम बहुत बार आता है, आता है कि नहीं? और यही वो चतुर पंडित जी हैं जिन्होंने दिया है नाट्य शास्त्र के बारे में, जिसकी वजह से मैं आप लोगों को कह रही हूँ कि थोड़ा रुको निशंक वीणा के बारे में, क्योंकि निशंक वीणा है, दुरदुरी है, है ना, और दुदुम्भी है, भूदुदुम्भी है, बहुत सारी चीज़ों के बारे में उन्होंने बताया है। इसलिए मैं कह रही हूँ कि थोड़ा रुकती हूँ, मैं आप लोगों को पहले स्रोत बताऊंगी कि हो सकता है आप लोग, मतलब मैं पूरी तरीके से ठीक हूँ कि संगीत रत्नाकर है, और ऐसे भी हो जाएगा कि कई बार होता है ना कि मैं हो सकता है कंफ्यूज हूँ, हो सकता है मुझे कुछ और याद हो, निशंक वीणा ना हो, कुछ और हो, इसलिए पहले मैं एक बार इस बात में कंफर्म करूंगी आप लोगों को, ठीक है? चलिए, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, भातखंडे। अगला बताओ। अच्छा, इनका एक नाम और है, क्या है? विष्णु शर्मा। इनको एक नाम से और जाना जाता है, ध्यान रखना, इनको विष्णु शर्मा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, विष्णु शर्मा के नाम से भी जानते हैं इनको, तो ये भी याद रखना सभी लोग, ठीक है। हाँ, इनका ये नाम शायद मैंने नहीं बताया होगा पहले। श्री मल्य लक्ष्य संगीतम के लेखक कौन हैं? भातखंडे, विष्णु दिगंबर पलुस्कर, रामामात्य, इनमें से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल भारी भारी नहीं होगा, बेफिक्र रहो, ठीक है। हाँ बिल्कुल, गीत विचार कांड और बिल्कुल सही कहा वाद्य ताल कांड, एकदम ठीक। दो ही कांड हैं संगीत पारिजात के, दो ही हिस्से हैं। मैंने आप लोगों को बताया था कि उसमें आठ अलग अलग हिस्से जोड़े गए हैं, है ना। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा, जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। श्री मल्य लक्ष्य लक्ष्य संगीतम संस्कृत भाषा में लिखी गई है। मैंने आपको बताया था कि भातखंडे जी ने बहुत सारी पुस्तकें संस्कृत में लिखी हैं और कुछ बची हुई पुस्तकें मराठी में लिखी हैं, केवल दो ही भाषा में उन्होंने पुस्तकें लिखी हैं। तो क्या हो जाएगा सही उत्तर? ए सही उत्तर हो जाएगा। जबकि हम भातखंडे जी को पढ़ते हैं, जब अयाची में मैं आपको भातखंडे जी के बारे में पढ़ाती हूँ तो मल्य लक्ष्य संगीतम का नाम आता है, लक्ष्य संगीत का नाम बार बार आता है। ये वही लक्ष्य संगीत है जिसको वो आधुनिक, इसे कहते हैं वो कि हमारा आधुनिक उत्तर भारतीय जो संगीत है, जिसे हम हिंदुस्तानी संगीत कहते हैं, आधुनिक हिंदुस्तानी संगीत का आधार ग्रंथ भी कहते हैं वो इसे, ठीक है, कि भाई आधुनिक आधुनिक हमारा जो हिंदुस्तानी संगीत है उसको सपोर्ट करने वाला ये ग्रंथ है श्री मल्य लक्ष्य संगीतम, ठीक है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बार उन्होंने ये बात बीच बीच में कही है, आप लोगों को याद होगी, मैं बार बार बुलवाती भी हूँ ये।
चलो, संगीत रत्नाकर के टीकाकार सिंह भूपाल, कल्लीनाथ, शंकुक, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ क्या हो जाएगा? हाँ, हिंदी में नहीं लिखा है कोई ग्रंथ, हिंदी में अनुवाद हुआ है, लिखा कोई ग्रंथ उन्होंने हिंदी में नहीं है। मैंने अभी तक नहीं सुना, हो सकता है कि आप लोगों ने सुना हो, मैंने अभी तक नहीं सुना, तो मैं यही मानूंगी कि नहीं है। ठीक है, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? संगीत रत्नाकर के टीकाकार सिंह भूपाल, कल्लीनाथ, शंकुक, उपयुक्त में से एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। ज्योति छह से आठ यूट्यूब पर नहीं होती बच्चे, ठीक है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्या हो जाएगा सही उत्तर? कल्लीनाथ, अच्छा दोनों। देखो सिंह भूपाल ने भी की है, दोनों ने ही की है, कल्लीनाथ ने भी और सिंह भूपाल ने भी, ठीक है, दोनों ने की है। हाँ दोनों के नाम अलग अलग हैं, ठीक है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, दोनों के नाम अलग अलग हैं, लेकिन दोनों ने इस पर टीका की है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक, ठीक है। हाँ बिल्कुल, लक्ष्य संगीत इसी को कहते हैं, मल्ल लक्ष्य संगीतम को ही लक्ष्य संगीत के नाम से जाना जाता है, एकदम ठीक कह रहे हो आप लोग। तो क्या हो जाएगा? सिंह भूपाल और कल्लीनाथ दोनों हो जाएंगे, तो सही उत्तर हो जाएगा इसका उपयुक्त में से एक से अधिक, ठीक है। ये तो संगीत सुधाकर हैं। एक मिनट एक मिनट, संगीत सुधाकर कौन, कल्लीनाथ जी ने किस नाम से लिखी थी? आम, कल्लीनाथ जी ने लिखी थी शायद, हाँ इनका नाम था कलानिधि, इनका था कलानिधि और इनका था संगीत सुधाकर, क्योंकि ये मैंने भी कम बार ही देखा है, मुझे कल्लीनाथ जी का तो थोड़ा थोड़ा याद भी था। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो क्या हो जाएगा इसका? दोनों उत्तर हो जाएंगे, डी उत्तर होगा। अगला प्रश्न देखो इकसठ, किस राग में कोमल निषाद का अल्प प्रयोग, कम प्रयोग होता है? जल्दी से बताइए क्या होगा। <clears throat> किस राग में कोमल निषाद का अल्प प्रयोग होता है? जल्दी से बताइए क्या होगा। देश, भीमपलासी, केदार, उपयुक्त में से एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। स्वर मेल कलानिधि तो रामामात्य ने लिखी है, ठीक है, ये याद रखना, भूल मत जाना, कभी दोनों मिला दो, वो कलानिधि है। कलानिधि और स्वर मेल कलानिधि दोनों <coughs> अलग अलग हैं, ठीक है। रामामात्य ने कौन सी लिखी है? स्वर मेल कलानिधि। ये एक साथ है और अलग अलग नहीं है, ठीक है। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। देश में और कोई? कोमल निषाद, देश, भीमपलासी, केदार, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक, क्या होगा जल्दी से। नहीं आज नहीं है रवि, शनिवार और रविवार दो दिन नहीं होती, ठीक है। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दो।
जल्दी से। हाँ, कल्लीनाथ अलग हैं, जल्दी से बताओ, जल्दी से उत्तर दो। क्या हो जाएगा प्रश्न का उत्तर? इस प्रश्न का उत्तर होगा केदार। जैसे कि देखो, हम्म, सा रे सा सा मा मा रे सा मा प धा प मा मा रे सा सा नी धा सा नी धा नी सा रे। देखो याद नहीं आ रहा, रुको। सा रे सा सा मा मा रे सा मा प धा प मा मा रे सा धा नी सा रे सा नी धा प मा प धा प मा मा रे सा कान्हा रे। हम्म, सा मा मा प मा प धा प नी धा सा सा नी धा सा। कई बार इसमें नी जो है वो बहुत थोड़ा सा लगेगा, अल्प लगेगा। मैं वो स्वर संगति याद नहीं कर पा रही हूँ, वो होता है ना एकदम दिमाग से उतर गई है वो स्वर संगति। मैं आपको बताती, वो स्वर संगति याद आएगी तो मैं आपको बताऊंगी बिल्कुल, ठीक है। तो इसमें सही उत्तर केदार होगा। केदार में जो है अल्प नी लगता है, बहुत थोड़ा सा, वो भी अवरोह की तरफ में लगेगा, ठीक है। हाँ, तो सही उत्तर हो जाएगा इसका केदार। बस यही है, ध्यान पता नहीं कैसे ध्यान से उतर रही हैं स्वर संगतियां बहुत सारी। मैं आपको गायन के साथ ही याद कराऊंगी ताकि आप लोगों को अच्छे से याद हो जाए, क्योंकि ऐसे याद रखोगे तो भूल जाओगे, गाकर याद करोगे तो जल्दी याद हो जाएगी, ठीक है ना। गाकर याद करने में ज़्यादा आसानी होती है। <coughs> देखो, कोमल निषाद का प्रयोग हो गया केदार में, और इसके बारे में कुछ विशेष है क्या? हाँ, राग देश, भीम पलासी और केदार, तीनों का थाट बताएगा कोई? इसका तो कल्याण है, बाकी दो का क्या है? भीम पलासी और देश का क्या हो जाएगा थाट? जल्दी से बताइए। हाँ, गामा धानी धामा नहीं होता भैया, गलत बता रहे हो। मापा धानी धापा, अच्छा जल्दी से बताओ। छूते हुए निकलते हैं नी को ना, कोमल नी को छूते हुए निकलते हैं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दो। देश का क्या हो जाएगा? भीम पलासी तो काफी से है, कहाँ से है? काफी से। देश का बताओ क्या होगा? देश का खमाज। और कोई? बिल्कुल सही बात, खमाज।
थाट भी पता होने चाहिए ना। काफी में गानी कोमल, जैसे कि भीम पलासी, ठीक है। जा जा रे अपने मंदिरवा, है ना। चलो और बताओ, किराना घराने के प्रसिद्ध गायक बड़े गुलाम अली खां, मोदू खां, अब्दुल करीम खां, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। हाँ बिल्कुल <clears throat> जल्दी से उत्तर दो। किराना घराने के प्रसिद्ध गायक कौन हो जाएंगे? जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। शंकर देखो, अभी बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हो सकता है बदलेंगी, और जब तक वो बदल नहीं जाती तब तक इस बारे में कुछ भी कहूंगी ना तो वो सही नहीं होगा, इसलिए थोड़ा सा धैर्य रखो सभी लोग। जैसे ही चीज़ें नोटिफिकेशन आएंगी तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। बताओ जल्दी से, किराना घराने के प्रसिद्ध गायक क्या हो जाएंगे? एक जगह से नहीं सीखा है भातखंडे जी ने, काफ़ी सारे अलग अलग गुरु रहे हैं भातखंडे जी के। मैंने भातखंडे जी के बारे में आप लोगों को बताया भी है। किराना घराने के प्रसिद्ध गायक देखो, बड़े गुलाम अली खां कहाँ से थे? पटियाला घराने से, ठीक है। मोदू खां कहाँ से थे, कौन बताएगा मुझे? अब्दुल करीम खां तो आपको पता ही है, सबसे प्रसिद्ध गायक रहे हैं किराना घराने के, कैराना के पास। मैंने बताया था ना, अब्दुल करीम खां कैराना घराने से थे। कैराना कहाँ पर है? सहारनपुर के पास। हम पढ़ भी रहे थे अब्दुल करीम खां को, ठीक है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। मोदू खां कहाँ से थे, बताएगा कोई? ये लखनऊ घराने से हैं, है ना, तबला बजाते हैं, तबला वादक। कौन सा घराना? लखनऊ घराना, ठीक है। तो ये हो जाएगा सही उत्तर। सही उत्तर इसका अब्दुल करीम खां। जन्म भी इनका यही हुआ। अगला बताओ, इनका जन्म भी हुआ था किराना गांव में ही, मतलब कैराना गांव में, ठीक है। हाँ जल्दी से बताओ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आर्य संगीत विद्यालय पुणे की स्थापना किसने की? भातखंडे, विष्णु दिगंबर पलुस्कर, अब्दुल करीम खां, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। याद आ रहा है? आर्य संगीत विद्यालय पुणे, जिसकी स्थापना पहले पुणे में हुई, कब? 1913 में। याद आ रहा है कुछ कल रात? हाँ याद आ रहा है किसी को कुछ? कल रात की अगर चीजें कुछ याद हों, कुछ थोड़ा बहुत दिमाग में हो तो याद आ रहा होगा। फिर इसकी एक एक और शाखा खोली गई कहाँ पर? एक और शाखा खोली गई थी बम्बई में, और बम्बई में ही उस शाखा को क्या कर दिया गया था? तीन साल में बंद कर दिया गया था किसी कारणवश। याद आ रहा है कुछ थोड़ा बहुत याद आ रहा हो तो? पुडुचेरी गए, वहां नहीं कर पाए अपना सम्मेलन, रास्ते में तबीयत खराब हो गई, वापस आना पड़ा। बहुत अच्छे अच्छे शिष्य दिए हैं। क्या हो जाएगा सही उत्तर?
Very good, Abdul Karim Khan ji ने आर्य संगीत विद्यालय पुणे की स्थापना की थी, याद है ना? कल रात ही हमने पढ़ा है इनके बारे में और बहुत अच्छे से पढ़ा है, याद है ना? अच्छा, तो ये भी बता दो इसी बात पर कि ये जो हमारे अब्दुल करीम खां थे, इनके कुछ एक, हाँ, इनके कुछ एक शिष्य रहे हैं, याद है? 1917 में इन्होंने बंबई में खोला था, है ना, और 1920 में बंद कर दिया था। इनके कुछ विशेष शिष्य जिनमें से रोशन आरा बेगम है, रोशन आरा बेगम इनकी प्रमुख शिष्या थी। और कौन थे बताओ जल्दी से? सवाई गंधर्व, हाँ, पिया बिन आवत नहीं चैन, बिल्कुल सही बात। कौन थे? सवाई गंधर्व, इनके प्रसिद्ध शिष्यों में से एक। बहुत सारे अच्छे अच्छे शिष्य देने का योगदान इन्होंने दिया है, दिया है ना? हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, समझ में आ रहा है ना सभी को? हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एकदम ठीक, एकदम ठीक, एकदम ठीक। <coughs> क्या हो जाएगा सही उत्तर? अब्दुल करीम खां। और बताओ, आगरा घराने के प्रसिद्ध गायक का नाम? अल्लादिया खां, हाफिज अली खां, फयाज खां, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से बताओ। हाँ, सुरेश बाबू माने बहुत सारे थे, एक थोड़ी थे, बहुत सारे थे। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। हाँ, हीराबाई बड़ोदेकर, एकदम ठीक कहा, याद है, हैं? हाँ, निकल निकल के बाहर आ रहा है, दिख रहा है मुझे। भीमसेन जोशी जी को सवाई गंधर्व नहीं कहा जाता प्रदीप। सवाई गंधर्व जी का नाम क्या था, कौन बताओ, कमेंट बॉक्स में लिख करके बताओ, मैंने बताया था आप लोगों को। जल्दी से बताओ क्या होगा, क्या होगा सही उत्तर? फयाज खां। क्या हो जाएगा? कैसे? काली शेरवानी, <clears throat> सफेद साफा, याद आ रहा कुछ? सफेद साफा, मेहंदी का इत्र, कुछ याद आया? मेहंदी का इत्र, और याद आया कुछ? और बताऊं? पान की डिब्बी, अब याद आया कुछ? जबड़ेदार तान, और याद आया? एक ठुमरी भी याद दिलाऊं? हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, ठुमरी बताओ, कौन सी ठुमरी है? ठुमरी बताओ जल्दी से। हाँ, बाजू बंद खुल खुल जाए, बाजू बंद खुल खुल जाए। नोम तोम का आलाप करते थे किसमें? ख्याल गायन में। ऐसे पहले व्यक्ति जिन्होंने ख्याल गायन गायन में भी नोम तोम का आलाप किया, फयाज खां। ठीक है, सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका? सी हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। अगला बताओ, पूछा है रे मा प नी धा प मा गा रे स्वर समूह किस राग का है? देश, श्याम कल्याण, शुद्ध सारंग, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। <coughs> हाँ, सजने धजने के शौकीन थे बिल्कुल, मूड का बड़ा ख्याल रखते थे। <coughs> तू ही हर, हर तू ही अनंत हरी, हरी हरी ऐसे करके हरी बोल, तड़पत हूँ जैसे जल बिन मीन, बिल्कुल सही बात। याद है आप लोगों को, है ना? जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। इत्र भूत, इत्र नहीं मालूम क्या होता है भाई इत्र? बहुत गले में दर्द हो रहा है आज तो। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। <coughs> जल्दी से बताओ। नहीं, गाना गाते तो वाइफ इनके सामने नहीं होती थी, वो किशोर दा थे। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से उत्तर दो। बिल्कुल राग दे, देखो रे मा प नी धा प मा ग रे मा ग रे गा सा। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। अरे बंदिश याद नहीं आ रही है मुझे राग देश की, कोई बंदिश याद दिलाओ जरा। नहीं नहीं, दूसरी बंदिश याद दिलाओ, दूसरी दूसरी दूसरी। हाँ, प्रेम पिया इनका उपनाम था फयाज खां का। जल्दी से बताओ राग देश की कोई बंदिश बताओ मुझे, सही उत्तर इसका राग देश है। वंदे मातरम नहीं, हाँ देखो सखी बरसन को आए बदरा, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। रे मा प नी ध प मा ग रे, याद आ गई ना? देखो सखी बरसन को आए बदरा। चीजें मुश्किल नहीं होती हैं, तुम लोग बस डर जाते हो। सोचो ये पीजीटी का पेपर है, टीजीटी का कैसा होगा? जल्दी से बताओ अगला प्रश्न, जल्दी से। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और बाकी वंदे मातरम ये तो तुरंत याद आ जाएगा, है नी? चलो, भातखंडे जी की थाट पद्धति किस पर आधारित थी? मुकाम पर, संस्थान पर, मेल पर, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। याद है मुकाम किसे कहते हैं?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। रोम झूम बरसे मोरे अंगना, देखो सखी बरसन को आए बदरा। काफी जरूरी स्वर संगति है, है ना? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से बताओ। <coughs> जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। <coughs> भातखंडे जी की थाट पद्धति है मेल पर आधारित, ठीक है। संस्थान मेल को ही कहते हैं, लेकिन यहाँ पर संस्थान वाली बात नहीं। हाँ बिल्कुल, टीजीटी वाला क्यों नहीं करेगा राकेश? इसमें से 85% प्रश्न तो बिल्कुल कॉपी तुम्हारे लिए हैं, ठीक है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो देखो इसका मेल सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि मेल राग वर्गीकरण की पद्धति पर ही उन्होंने अपनी पद्धति बनाई थी, तो सही उत्तर हो जाएगा मेल। बाकी मुकाम क्या होता है? मुकाम ईरान में किसको कहते हैं? ईरान में किसको कहा जाता है मुकाम? जरा बताओ मुझे, कौन बताएगा? मैंने बताया था, जल्दी से बताओ। ईरानी संगीत में किसको कहते हैं मुकाम? हंगाम, मुकाम, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? श्रुति स्वर को कहा जाता है, ठीक है, मुकाम स्वर को। आगे बढ़ेंगे। नाट्य शास्त्र में सुशिर वाद्यों का वर्णन किस अध्याय में हुआ है? तीस, इकतीस, तैंतीस, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी से बताओ। हाँ इसका पीडीएफ मिल जाएगा बिल्कुल। स्वर को मुकाम और श्रुति को क्या कहते हैं? हंगाम, ठीक है। हाँ बिल्कुल, हम अभी कुछ ही दिन पहले तुम ये प्रश्न कर रहे थे ना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो देखो ऑप्शन में पूछ लिया, हो सकता है अगली बार प्रश्न इसी पर हो, है कि नहीं? हाँ, श्रुति को हंगाम और स्वर को मुकाम, बिल्कुल सही बात। याद करोगे नाट्यशास्त्र के भी प्रश्न मैंने करा रखे हैं। इसमें से लगभग लगभग 85% प्रश्न ऐसे हैं जो हम पहले कर चुके हैं, है कि नहीं है? जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। तीसवें अध्याय में दिया गया है सुशिर वाद्यों के बारे में, ठीक है। कौन सा अध्याय है वो? तीसवां अध्याय है। अगला देखो, राग देश का वादन समय, गायन वादन समय, रात्रि का प्रथम प्रहर, रात्रि का द्वितीय प्रहर, रात्रि का तीसरा प्रहर, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से उत्तर क्या होगा, जल्दी से बताओ, फटाफट से उत्तर दो। <coughs> कॉपी में लिखते जाना ये सारी चीजें, ठीक है। <coughs> जल्दी से बताओ।
काफी। हम्म, सा रे गा मा प ध ने सा, सा ने ध प मा ग, देखो गड़बड़ हो गई, सा नी, फिर नहीं निकल रहा। हम्म, छाड़ो छाड़ो छैला मोरी बैया, दुखत मोरी नरम कलाई। क्या हो जाएगा? <clears throat> अभी अभी बताया था थोड़ी देर पहले। <clears throat> रात्रि का <clears throat> दूसरा प्रहर नौ से बारह, ठीक है, नौ से बारह के बीच में। आगे बढ़ेंगे। मारिफुन गा, मारिफुन नगमात, मारिफुन नगमात इसका नाम है, ठीक है, ये दो शब्दों से मिलकर बना है, मारिफ उन नगमात, ये दो शब्द मिले, मारिफ उन नगमात, ठीक है, <clears throat> उर्दू के शब्द हैं। <clears throat> इनके रचयिता कौन? राजा नवाब अली, ये रजा नवाब नहीं है, राजा नवाब है, वैसे टाइपिंग मिस्टेक है ये। राजा नवाब अली खां, दौलत राम, रजा खां, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। नाम वैसे गलत दिया हुआ था, रजा नवाब अली नहीं है, नाम है राजा नवाब अली खां। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? हाँ। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा सही उत्तर। नहीं, रजा खां इसका उत्तर नहीं है, इसका सही उत्तर है राजा नवाब अली खां, ठीक है। ये भातखंडे जी से भी मिले थे, पता है, भातखंडे से इनकी भेंट हुई, भेंट हुई थी, भातखंडे जी से इनकी भेंट हुई थी, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा राजा नवाब अली खां, ए सही उत्तर है इसका, ठीक है। <coughs> उन्नीस सौ ग्यारह में लिखी थी ये, <coughs> लाहौर के थे, ठीक है, लाहौर के थे। उन्नीस सौ ग्यारह में इन्होंने ये पुस्तक लिखी, ठीक है। हाँ, अगला बताओ, अगला प्रश्न देख लेते हैं। ये लिख लेना, उन्नीस सौ ग्यारह में पुस्तक लिखी, लाहौर में, लाहौर के ये थे। पंडित राम भाऊ माने अब्दुल करीम खां के क्या थे? शिष्य थे। चलो उस पर नहीं जाते हैं, यहाँ आते हैं। प्रसिद्ध गायक और वीणा वादक बैजू किस राजा के काल में प्रसिद्ध हुए? मानसिंह तोमर, महाराणा कुंभा, गयासुद्दीन खिलजी, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ क्या हो जाएगा? <clears throat> बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से। <coughs> जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। गुड मॉर्निंग, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। भाई बच्चे यहाँ साढ़े पाँच सौ हैं, लाइक यहाँ ढाई सौ हैं, क्या चल रहा है ये? एक सेकंड के लिए थोड़ा सा समय निकालिए, मुझे प्रोत्साहन भी दे दीजिए। <laughs> जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। <clears throat> क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी से, जल्दी से फटाफट से बताओ क्या होगा उत्तर। बिल्कुल सही बात, क्या होगा इसका सही उत्तर? महाराणा नहीं, राजा मानसिंह तोमर। महाराणा कुंभा की किताब का नाम बता दो मुझे जल्दी से। हाँ बिल्कुल, मानसिंह तोमर के समय में थे, ठीक है। <coughs> बाकी बैजू तो रहे इनके काल में। मानसिंह तोमर की पुस्तक का नाम क्या था, कौन बताएगा? इनकी पुस्तक का नाम था क्या था, बताओ जल्दी से, तुम ही लोग बताओगे, जल्दी से बताओ क्या नाम था। इन्होंने एक संगीत सभा बुलाई, बहुत सारे संगीतज्ञ बुलाए, फिर वहाँ जो सभा में जो संगोष्ठी में जो चीज़ें हुई वो इन्होंने किताब में लिखवा ली, मतलब खुद से नहीं लिखी थी, लिखवाई थी। क्या नाम था उस किताब का, मानसिंह तोमर की? बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा इसका उत्तर। सभी को पता होना चाहिए, गलत नहीं होना चाहिए किसी का। बिल्कुल। और इन्होंने लिखी संगीत, संगीत बताओ जल्दी से कौन सी? संगीत राज। इनकी किताब का नाम बताओ। मान कौतूहल। और इसका अनुवाद किसने किया था मान कौतूहल का, वो कौन बताएगा? वो भी मैं बताऊं, वो कौन बताएगा? तुम लोग बताओगे, जल्दी बताओ। <clears throat> सही बात, मान कौतूहल का अनुवाद किसने किया था वो कौन बताएगा, नाम बताओ। अगला प्रश्न देखो तब तक, संगीत रत्नाकर को अन्य किस नाम से जाना जाता है? ऐसे धुएं में उड़ा दो ये वाला प्रश्न तो, ये तो मेरे हिसाब से तुरंत कर देना चाहिए। सप्ताध्यायी, पंचम वेद, अष्टाध्यायी, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या होगा। फकीर उल्ला ने, वेरी गुड, ये हुई ना बात। <clears throat> Fakir Ullah, very good very good very good. हाँ, राग दर्पण के नाम से फकीर उल्ला, बहुत बढ़िया, फारसी में अनुवाद, वेरी गुड, ये हुई ना बात। जल्दी से उत्तर दो क्या हो जाएगा। ऐसे बताया करो, एक प्रश्न हो उसके साथ चार चीजें अपने आप बता दो, ये भी बताया, ये भी बताया, ये भी बताया, तब आएगा ना मजा, तब रहेंगी चीजें याद। बताओ जल्दी से क्या होगा। <clears throat> क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? सप्ताध्यायी के नाम से जानते हैं, सात अध्याय हैं इसमें, ठीक है। अगला, धमार गायन शैली में किसका वर्णन? होली का, वर्षा ऋतु का, बसंत का, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। कच्ची होली पक्की होली याद है? ध्रुपद अंग की होली याद है? कच्ची होरी और पक्की होरी <clears throat> याद है ना सभी को? बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। हम्म, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी से। हाँ बिल्कुल, क्या हो जाएगा? होली का वर्णन होता है, कृष्ण की रास वाली होली का वर्णन होता है, ठीक है, कृष्ण की रास वाली होली का वर्णन होता है। ध्रुपद अंग की जो होली होती है इसे पक्की होरी कहते हैं। क्या कहते हैं? ध्रुपद अंग की होरी, बताया था मैंने आप लोगों को। <clears throat> ध्रुपद अंग की होरी जिसे हम पक्की होरी कहते हैं, और बाद में इसको धमार कहा गया, कहा गया बाद में धमार, ठीक है। और कच्ची होली जो होती है वो ऐसे सामान्य होती है, मतलब वो शास्त्रीय गायन से संबंधित नहीं होती, जिसको आप लोग कच्ची होरी को होली नहीं कहते, होरी नहीं कहते हो, कच्ची होरी को होली कहा जाता है, ठीक है, ऐसे सामान्य तौर पर गाई जाती है। चलिए, मैंने बताया था होली और होरी में अंतर होता है। अगला बढ़ेंगे आगे। <clears throat> साथ साथ लिखते हुए चलना, फिर मत कहना कि हमें दीदी उत्तर नहीं मिले, ठीक है। मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि उत्तर लिख लेना सभी लोग कॉपी में। परमेल प्रवेशक राग किसे कहते हैं? एक जाति से दूसरी जाति में प्रवेश करने वाला, एक थाट से दूसरे थाट में प्रवेश करने वाला, एक प्रहर से दूसरे प्रहर में प्रवेश करने वाला, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से उत्तर क्या होगा, जल्दी से बताओ, फटाफट से उत्तर दो सभी लोग, क्या हो जाएगा? <clears throat> अर्जुन चिंता मत करो, अभी राग का मैंने कराया नहीं है, राग का कराऊंगी ना बिल्कुल बताऊंगी, बेफिक्र रहो, जरूर बताऊंगी निश्चित तौर पर, ठीक है। अभी राग मैंने कराई, रागों का परिचय कहाँ कराया, अभी कराऊंगी, ठीक है। फिर मैं ऐसी थोड़ा सा मैं ग्रुप बना दूंगी जिससे आप लोग उस ग्रुप को याद कर लो, फला फला ग्रुप इसी राग में, फला फला। अभी राग का समय सिद्धांत पढ़ाऊंगी तो अच्छे से याद हो जाएगा, बेफिक्र रहो। <clears throat> जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। <coughs> क्या बताया था? देखो मैंने आप लोगों को बताया था कि संधि प्रकाश जो राग होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, संध्याकालीन संधि प्रकाश और उषाकालीन संधि प्रकाश। जो दो प्रहर मिलने, मतलब रात और दिन का प्रहर जब मिलेगा कोई एक, तब गाए जाएंगे, ठीक है। तो या तो रात पहले आई हो और दिन बाद में आ रहा हो तब प्रहर मिले, या दिन पहले आए और रात बाद में आ रही हो तब प्रहर मिले। तो ये दो प्रहर जब मिलेंगे तो संधि प्रकाश राग आ जाएगा। लेकिन लेकिन जब पर का मतलब होता है दूसरा, कहते हैं ना पर पीर, पर पीर कहा जाता है, पर मतलब दूसरे की पीर है ना, पर चिंता, पर मतलब दूसरा, अदर, और मेल तो आपको पता है थाट को कहते हैं। दूसरे थाट में प्रवेश करने वाला पर मेल प्रवेशक क्या हो जाएगा? <clears throat> बी सही उत्तर होगा, ठीक है। हाँ अगला देखो क्या कह रहा है, अब्दुल करीम खां किस घराने के गायक थे? किराना, रामपुर, आगरा, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। हाँ, और बहुत सारे बच्चे ना अब्दुल करीम खां और फयाज खां में कंफ्यूज होते हैं, तो तुम मत होना भाई, दोनों अलग अलग चीजें हैं, ठीक है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। <coughs> उत्तर दो जल्दी से क्या होगा, <coughs> जल्दी से उत्तर दो, <coughs> जल्दी से बताओ। <coughs> मुकुंद जो शाम को करा रही हूँ नौ बजे, वो आप ही लोगों के लिए है। जो सुबह कराती हूँ वो आप ही लोगों के लिए है। जो तीन बजे करा रही हूँ वो आप ही लोगों के लिए है, है ना। चलो बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। अब्दुल करीम खां किस घराने के थे? भाई पैदा ही हुए थे किराना में। कहाँ पैदा हुए थे? किराना में। तो कहाँ के हो जाएंगे जल्दी से बताइए। <clears throat> अब्दुल करीम खां किराना घराने से थे। कहाँ से? किराना घराने से, ठीक है। और किराना घराने से कैसे थे आपको याद होगा, मैंने बताया था किराना यानी कि कैराना में ही ये इनका जन्म हुआ, ठीक है, जन्म यही हुआ था इनका, इसी घराने से थे। चलो आगे बढ़ते हैं। बाकी फयाज खां आगरा, आत्मदर्शक स्वर <clears throat> एक हजार से भी ज्यादा बार हमने रिपीट कर लिया होगा, कर लिया कि नहीं? <clears throat> गंधार, पंचम, मध्यम, एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या होगा? <clears throat> हाँ, करीम मतलब किराना, कल ही पढ़ाया था इसलिए याद है। करीम जी ने अप-, शिक्षा किससे ली? अपने चचा से और अपने पिता से, याद है ना, काले खां। <coughs> <coughs> जल्दी से बताओ उत्तर क्या हो जाएगा। सी। इसका उत्तर देते समय तो मतलब आप लोगों को सोचना ही नहीं चाहिए। अर्धदर्शक स्वर जो निर्धारित करता है कि ये संधि प्रकाश राग <clears throat> संध्याकालीन होगा या फिर <clears throat> उषाकालीन, ठीक है। अगला प्रश्न, उस्ताद फयाज खां का जन्म किस वर्ष में हुआ? फयाज खां, आगरा घराना। पिता की मृत्यु कुछ म, आ, मतलब इनके जन्म से कुछ माह पहले। अठारह सौ अड़सठ, अठारह सौ छिहत्तर, अठारह सौ छियासी, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी बोलो। <clears throat> इसका उत्तर गलत तो मतलब डूब मरने के लिए जगह नहीं। जल्दी से बताओ। हाँ बिल्कुल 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 जया, बताओ जल्दी से, जल्दी से बताओ फटाफट से उत्तर क्या होगा। ऐसा लग रहा है कि पेपर नहीं लिया है, सच कह रही हूँ। अगर किसी ने थोड़ा भी अच्छे से तैयारी की होगी ना, थोड़ा भी, आराम से क्वालिफाई हो गया होगा। इसमें इतने हल्के प्रश्न थे, देख रहे हो सारे प्रश्न किए हुए हैं, एक भी प्रश्न ऐसा नहीं मिलेगा तुम्हें, अभी तक तो नहीं आया है जिसको हमने देखा नहीं हो या जिसके बारे में हमने पढ़ा नहीं हो। उन्नीस अठारह सौ छियासी क्या हो जाएगा? अठारह सौ छियासी, ठीक है, हाँ अठारह सौ छियासी सही उत्तर होगा, ठीक है ना। <clears throat> पिता कौन थे? <clears throat> पिता कौन थे इनके? सफदर हुसैन। पिता भी लिख लो भाई, पिता भी बता दूं, सफदर हुसैन। नहीं याद हो तो फिर से याद कर लो, सफदर हुसैन इनके पिता का नाम था। <clears throat> और क्या विशेष बात, बाजू बंद खुल खुल जाए, जबड़े की तान, है ना, ये सब तो है ही। हाँ इसी बार का है, इसी बार का है, बिल्कुल। अगला प्रश्न देखो, संगीत प्रवेश नामक पुस्तक कृष्णराव शंकर पंडित, कुमार गंधर्व, ओंकार नाथ ठाकुर, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी से बताओ उत्तर क्या होगा, फटाफट से उत्तर दो। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, <clears throat> जल्दी से बताओ, <clears throat> जल्दी से जल्दी से फटाफट से उत्तर दो। <clears throat> देखो मैं एक ही चीज कहूंगी, कोई तुम्हें कितना भी बरगलाए ये कह के कि प्रश्न हार्ड आएंगे, बिल्कुल नहीं आएंगे, बिल्कुल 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 भी नहीं आएंगे। समझ रहे हो ना आप लोग, मतलब बिल्कुल नहीं मतलब बिल्कुल नहीं, ठीक है। <clears throat> क्या हो जाएगा? बिल्कुल इसका सही उत्तर होगा कृष्णराव शंकर पंडित। संगीत प्रवेश लिखी कृष्णराव शंकर पंडित जी ने। अगला, भारतीय संगीत वाद्य, इसके लेखक तो आप सभी को याद हैं, है कि नहीं? भारतीय संगीत वाद्य, भातखंडे, हरीशचंद्र श्रीवास्तव, प्रेमलता शर्मा, उपयुक्त में से एक से अधिक। श्री मल्ल लक्ष्य संगीतम, भातखंडे, याद है ना? हरिश्चंद्र श्रीवास्तव, आप लोग पढ़ते हो राग परिचय, पढ़ते हो ना इन्हीं का? तो इनका तो हो गया श्रीमल्ल लक्ष्य संगीतम। कॉपी में आंसर लिख लो सभी लोग, आंसर नहीं मिलेंगे, केवल यही मिलेगा, श्रीमल्ल लक्ष्य संगीतम, है ना। और हिंदुस्तानी संगीत पद्धति, स्वर मालिका, ये सारी है ना, क्रमिक स्वर, क्रमिक स्वर मालिका हो गया। हरिश्चंद्र श्रीवास्तव, राग परिचय। प्रेमलता शर्मा जी की पुस्तक का नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। पूछो क्यों, किसने लिखी है, कौन बताएगा मुझे, जल्दी से बताओ। <coughs> जल्दी से बताओ, बिल्कुल टफ नहीं थे अंजलि, अभी हम देख रहे थे। क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? इसका सही उत्तर हो जाएगा लालमणि मिश्र। लालमणि मिश्र, उन्होंने लिखी है क्या? भारतीय संगीत वाद्य, जो कि कहीं ऑप्शन में दिया नहीं गया है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ई, ठीक है, ई सही उत्तर होगा। और देखो, राग वर्गी राग वर्गीकरण में संकीर्ण राग किसे कहते हैं, जल्दी से बताओ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, <clears throat> हाँ जल्दी से बताओ, राग वर्गीकरण में संकीर्ण राग किसे कहते हैं? जिसमें स्वरों की संख्या कम हो, जिसमें कई रागों की छाया हो, जिसमें स्वरों की संख्या ज्यादा हो, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। पूर्णिमा रिकॉर्डिंग रहेगी, आप कभी भी इसको देख सकते हो, यूट्यूब पर है ये लेक्चर, लेकिन यूट्यूब पर ही आपको आंसर मिलेंगे, ठीक है। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा, जल्दी से बताओ उत्तर क्या होगा, फटाफट से उत्तर दो सभी लोग। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्या होगा सही उत्तर? हम्म, जिसमें कई रागों की छाया आए वो होते हैं आपके संकीर्ण राग, संकीर्ण राग, शुद्ध राग, छाया लग राग और संकीर्ण राग, ठीक है। देखो वैसे मेरे हिसाब से होना क्या चाहिए था, जिसमें कई रागों का मिश्रण आ जाए वो होते हैं संकीर्ण राग, और जिसमें किसी राग की छाया आ जाए वो होता है छाया लग राग, और शुद्ध राग तो जिसमें किसी की छाया नहीं आए वो शुद्ध होते हैं सारे, ठीक है। <clears throat> थोड़ा सा और अलग होना चाहिए था ये प्रश्न पर, ठीक है, अब यही है तो यही सही। त्यागराज की जन्मतिथि, त्यागराज। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। हाँ, त्यागराज की जन्मतिथि चार मई अठारहवीं सदी का पूर्वार्ध, चार मई अठारहवीं सदी का उत्तरार्ध, चार मई उन्नीसवीं सदी का पूर्वार्ध, या उपयुक्त में से एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। ये तो नहीं हो सकता क्योंकि एक ही इंसान दो बार तो पैदा नहीं होगा, एक ही बार होगा, तो जो भी होगा एक ही होगा। बताओ क्या होगा? <clears throat> उत्तर दो जल्दी से सभी लोग फटाफट से। चार मई, अच्छा कब हो जाएगा? चार मई अठारहवीं सदी का उत्तरार्ध हो जाएगा। उत्तरार्ध का मतलब होता है 1850 से बाद में, कब ये नहीं मालूम, ठीक है। <clears throat> अगला देखो क्या कह रहा है, रेधा कोमल वाले स्वर रागों का गायन समय अधिकतर क्या होता है, किस समय पर गाए जाते हैं? रात्रि का दूसरा प्रहर, सायंकालीन संधि प्रकाश, प्रातःकालीन संधि प्रकाश, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी से बताओ क्या होगा। रेधा कोमल वाले स्वर जिनमें ग शुद्ध पाया जाता है, क्या हो जाएगा? जल्दी से बताओ। हाँ, अठारहवीं सदी का उत्तरार्ध मतलब 1850 के बाद। त्रिमूर्ति, बिल्कुल सही, त्रिमूर्ति में से एक। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा उत्तर, जल्दी से फटाफट से उत्तर दो। और आज देखना आप लोगों के कितने सही गए हैं वो भी देख लेना एक बार, ठीक है। प्रश्न करते जा रहे हो, लिखते चले जाओ तो समझ आ जाएगा क्या हो जाएगा सही उत्तर। देखो रेधा कोमल, रेधा कोमल के साथ माँ तीव्र, रेधा कोमल के साथ <clears throat> माँ शुद्ध। ज्यादातर ऐसे राग ये पाए जाते हैं उषा काल में और ये पाए जाते हैं संध्या काल में। क्या हो जाएगा? रेधा कोमल के साथ माँ शुद्ध, रेधा कोमल के साथ माँ तीव्र और ग शुद्ध, इस तरीके से। तो क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा आपका सायकालीन संधि प्रकाश, प्रातःकालीन संधि प्रकाश। तो उपयुक्त में से एक से अधिक सही उत्तर हो जाएगा। आपको पता है ना, म तीव्र होगा तो शाम में गाया जाएगा और म शुद्ध होगा तो सुबह में गाया जाता है। याद करो क्या, रामकली। <clears throat> सा रे रे सा सा रे गा म धा धा प म प ध नि ध प म ग म रे रे सा। उषाकालीन। ऊपर याद करो मारवा है कि नहीं, तो आपको याद होगा। क्या हो जाएगा सही उत्तर? एक से अधिक। अगला, संगीत के क्षेत्र में कितने भारत रत्न, संगीत के क्षेत्र में कितने भारत रत्न अभी तक दिए जा चुके हैं? बिल्कुल पाँच, छः, सात, एक से अधिक, एक में से कोई नहीं। जल्दी से। <clears throat> इसमें मात्रा शुद्ध का ये मैं बता रही हूँ, ये मैं बता रही हूँ, कुछ चीजें मैं भी तो बता सकती हूँ ना आपको। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। अरे माँ की बात मैं भी तो बता सकती हूँ भाई। रे, रे ध कोमल, रे ध शुद्ध वाले संधि प्रकाश रागों में ऐसा होता है, पहचानने के लिए बता रही हूँ पगलो। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। बिल्कुल छह। अब छह बता दोगे नाम मुझे कौन कौन, <clears throat> ये तुम्हारे ऊपर छोड़ती हूँ, छह के नाम बता देना। हालांकि मैं एक दिन पूछूंगी आप लोगों से, ये प्रश्न सोच रही हूँ जल्दी ही। नारायण मोरेश्वर खरे, जिसने ये उत्तर गलत बताया समझो उसे रात को भूत के सपने आएंगे, क्योंकि ये प्रश्न हमने भी कुछ ही दिन पहले किया है। नारायण मोरेश्वर खरे के अनुसार रागांगों की संख्या छब्बीस, पंद्रह, बत्तीस, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी से बताओ। दीपक उसमें कुछ नहीं है, एक थाट से दूसरे थाट में प्रवेश, जैसे मैंने जय जयंती के बारे में आपको पढ़ाया है, ठीक है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। नारायण मोरेश्वर खरे। हम्म, लता, भीमसेन जोशी, बिस्मिल्ला, एक का पता नहीं, ये तो आपने चार ही नाम बताए। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। इसका उत्तर गलत नहीं जाना चाहिए किसी का भी। अभी किया है कुछ ही दिनों पहले, कुछ ही दिन मतलब कुछ ही रोज पहले, सच में कुछ ही रोज पहले, तीन चार रोज पहले ही। <clears throat> जल्दी से बताओ। <clears throat> छब्बीस। अगले प्रश्न का उत्तर दो, थोड़ा स्पीड बढ़ाएंगे हम लोग, है ना, थोड़ा स्पीड बढ़ा लेते हैं, प्रश्न ज्यादा है। अगला, व्यंकट मुखी के मेल राग वर्गीकरण के अनुसार शुद्ध मध्यम युक्त मेलों की संख्या बहत्तर, छत्तीस, बत्तीस, इनमें से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। <clears throat> याद आ रहा है व्यंकट मखी के बहत्तर मेल, क्या किया? सा रे ग म प ध नी, और उसमें सा जोड़ दिया एक और तार सप्तक का, फिर उसे दो हिस्सों में बांट दिया। फिर ये माँ शुद्ध माँ था, ऐसे करके इन्होंने क्या किया, यहाँ रे के साथ क्या जोड़ा एक और, रे के साथ इन्होंने, मतलब यहाँ पर इन्होंने दोनों तरह के, फिर प्रतिमा, ये तीव्र माँ को क्या कहते थे ये लोग, इन्होंने तीव्र माँ को नाम दिया प्रतिमा, प्रतिमा, है ना।
छह छह स्वर माने, याद आ रहा है? रे कोमल ग कोमल, छह स्वर इधर हो गए, ध कोमल नी कोमल, छह स्वर इधर हो गए, छह छह छत्तीस। यहाँ पर रे दो थे, रे कोमल ग कोमल, यहाँ पर ध कोमल नी कोमल, छह छिंग छत्तीस। अब ये तो शुद्ध माँ के हो गए। अब फिर ऐसे ही इन्होंने प्रतिमा के छत्तीस और बनाए, तो क्या हो जाएगा सही उत्तर? छत्तीस सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, छत्तीस प्रतिमा के और छत्तीस शुद्ध माँ के। अगला देखो क्या कह रहा है, देख रहे हो कितने हल्के प्रश्न हैं विनोद, जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। राग रागनी वर्गीकरण के अंतर्गत किस मत में रागनियों की संख्या तीस है? भरत, हनुमान, कल्लीनाथ, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं? बताओ जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा, जल्दी से जल्दी से फटाफट से उत्तर दो सभी लोग, स्पीड से उत्तर देंगे सभी लोग, जल्दी से उत्तर दो फटाफट से फटाफट से। क्या हो जाएगा सही उत्तर? बिल्कुल, देखो इनके भी छः तीस और इनके भी छः तीस, इनके छः छत्तीस, मतलब एक राग पे छह रागनियां, ठीक है, बाकी पर एक राग पर पांच रागनियां। तो क्या हो जाएगा सही उत्तर? सही उत्तर हो जाएगा आपका डी, एक से ज्यादा। ठीक है, अगला प्रश्न देखो, कृष्ण राव शंकर पंडित के गुरु कौन थे? कृष्ण राव शंकर पंडित के गुरु निसार हुसैन, हद्दू खां, बालकृष्ण बुआ इचलकरंजीकर, उपयुक्त में से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। <clears throat> हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से बताओ, जल्दी जल्दी उत्तर दो, फटाफट से बताओ, फटाफट से क्या हो जाएगा। एक से अधिक, और कोई? जल्दी से बताओ क्या होगा। बिल्कुल एक से अधिक होगा इसका उत्तर। पूछो क्यों? बालकृष्ण बुआ इचलकंजी इचलकरंजीकर पलुस्कर जी के गुरु थे, याद है? विष्णु दिगंबर पलुस्कर जी को इन्होंने ही सिखाया था, याद आ रहा है? हाँ बिल्कुल। बाकी के ऊपर के जो दो लोग हैं, निसार हुसैन खां और हद्दू खां, इन दोनों से सीखा था किसने? इन दोनों से सीखा था कृष्ण राव पंडित जी ने। तो ये दोनों हो जाएंगे, मतलब कि डी सही उत्तर होगा। ठीक है, अगला, विवादी स्वर अंतराल, एक श्रुति, दो श्रुति, तीन श्रुति, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। भरत का मत सबने माना है, है ना? जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा उत्तर। भरत का मत सभी ने माना है। नौ से तेरह श्रुति और दो श्रुति, याद है? हाँ देखो मुख्य रूप से नहीं पूछा जाएगा, गुरु तो गुरु होते हैं, गुरु तो एक दिन का भी गुरु और दस साल का भी गुरु और पचास साल का भी गुरु, गुरु तो हमेशा गुरु रहेगा, है कि नहीं? बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से उत्तर दो सभी लोग, क्या होगा? बिल्कुल दो श्रुति, नौ से तेरह संवाद, श्रुति स्वर संवाद, और दो श्रुतियों का अंतर विवादी श्रुति का अंतर है, ठीक है। संवाद अंतर भी, संवादी अंतर वही है, नौ से तेरह। अगला देखो, किस गायन विधा में निरर्थक शब्दों का प्रयोग? तराना, ध्रुपद, धमार, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। ना देरे देरे दानी ता तानी तुम ताना देरे नाम, देम तना देम तना देम तना तेरे नाम, तना देरे नाम तना देरे नाम तना देरे नाम, ना देरे देरे दानी ता तानी तुम ताना देरे नाम। क्या हो जाएगा सही उत्तर? बिल्कुल तराना। क्या होगा सही उत्तर? तराना। ठीक है, अगले प्रश्न पर आते हैं। नाट्यशास्त्र के कितने अध्याय संगीत से संबंधित हैं? छः, सात, आठ, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? <clears throat> हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से बताओ क्या होगा। पवन, आपने अभी प्रभाकर की अगर डिग्री पूरी नहीं की है तब तो दिक्कत हो जाएगी। प्रभाकर चाहिए होता है ना, प्रभाकर पूरा चाहिए होता है। प्रभाकर अगर आपने सिक्स मतलब छः साल पूरे कर लिए हैं तब तो ठीक है। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। अब सोचो पीजीटी का ये हाल है तो टीजीटी के प्रश्न कैसे आएंगे? ज्यादा से ज्यादा स्तर टीजीटी का ये होगा, इससे ज्यादा स्तर टीजीटी का नहीं रखेंगे, ठीक है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। नाट्यशास्त्र के कितने अध्याय संगीत से संबंधित? छह हैं। कितने हो जाएंगे? छह। वैसे माने गए छह हैं, छह से ज्यादा हैं कायदे में तो, कायदे में तो आठ हैं, लेकिन माने छह ही जाते हैं, छह का नाम ही लिया जाता है इसलिए, ठीक है। हाँ बिल्कुल, रस के बारे में भी बताया गया है। <clears throat> और भी अध्याय मैं नाट्यशास्त्र पढ़ाऊंगी तो अच्छे से बताऊंगी ये वाली बात। हालांकि माना छह को ही जाता है, अंतिम छह कहा ऐसे ही जाता है, अट्ठाईस से तैंतीस, लेकिन ऐसा है नहीं, है ना। हाँ प्रभाकर हो गया पवन, फिर तो ठीक है, फिर कोई दिक्कत नहीं है। राग बिहाग का वादी स्वर गंधार, निषाद, ऋषभ, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा।
हाँ हाँ कोई दिक्कत नहीं है रवि, कोई दिक्कत नहीं है। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा, फटाफट से बताओ। नहीं वेदिका, देखो प्रभाकर की जो डिग्री होती है वो ग्रेजुएशन के बराबर मानी जाती है, ठीक है। हाँ कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है आकांक्षा, देगा, चिंता ना करो, मेरे हिसाब से तो देगा, पिछली बार तो कहा था। जल्दी से बताओ, राग बिहाग का वादी स्वर क्या हो जाएगा, जल्दी से बताओ। नहीं ये वो वाला कायदा नहीं है जो तुम सोच रहे हो भाई। वादी क्या हो जाएगा? ग। और संवादी क्या हो जाएगा? संवादी इसका ध होता है। क्या होता है संवादी? ध। पूर्वांगवादी राग है राग बिहाग, ठीक है। हाँ ए सही उत्तर। अगले प्रश्न पे आते हैं, बिना रुके जल्दी जल्दी प्रश्न करने पड़ेंगे हमें। संगीत का संबंध है ऋग्वेद से, सामवेद से, अथर्ववेद से, उपयुक्त से एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से। बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से बताओ, जल्दी से फटाफट से उत्तर दो। आ जाने दो नोटिफिकेशन, आ जाने दो नोटिफिकेशन, आ जाने दो, चिंता मत करो, ठीक है। नोटिफिकेशन आ जाने दो, चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। उस्ताद बड़े, अच्छा हाँ, संगीत का सामवेद, इसका तो उत्तर कुछ होना ही नहीं चाहिए, और सामवेद, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, जल्दी जल्दी बताएंगे प्रश्न। नाट्य शास्त्र के रचयिता शारंगदेव, भातखंडे, अहोबल, कोई नहीं या एक से अधिक? बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल, क्या होगा उत्तर? देख रहे हो हलवे प्रश्न आ रखे हैं, बिल्कुल हलवे जिसे कहते हैं ना, कतई हलवा, वही प्रश्न है, इससे ज्यादा क्या ही लोगे। और जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा सही उत्तर। इनमें से कोई नहीं, भरतकृत, भरत मुनि ने लिखी है नाट्यशास्त्र। चलो अगला प्रश्न देखो, इनमें से कौन सा संधि प्रकाश राग है? भैरवी, भैरव, काफी, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। हाँ जल्दी से बताओ, मैंने कहा ही था कि इजी टू मॉडरेट है प्रश्न। देखो दिखे, और अगला देख लेना वो भी ऐसे ही दिखेगा, लिखवा लो मेरे से तुम। इजी टू मॉडरेट रहेंगे ज्यादातर प्रश्न, बहुत कम रहेंगे जो टफ रहेंगे। ज्यादा से ज्यादा बहुत ज्यादा खींच के अस्सी में से देगा ना चार से पांच प्रश्न, इससे ज्यादा नहीं। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा।
जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। बी, भैरव, भैरवी, काफी, ओहो हो क्या बात है, एक से अधिक हो जाएगा। क्यों होगा इसका उत्तर एक से अधिक? क्योंकि इसमें दो राग ऐसे हैं जो संधि प्रकाश राग हैं। कौन कौन से? भैरवी और भैरव, ठीक है, दोनों संधि प्रकाश हैं। भैरव तो आपको पता ही है उषा काल संधि प्रकाश है, ठीक है। चलो अगला प्रश्न बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। कह रहा है इंदौर घराने से कौन संबंधित है? इंदौर, बड़े गुलाम अली जी, फैयाज जी, उस्ताद अमीर खां, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा, फटाफट से, जल्दी से बताओ, फटाफट से, फटाफट से। हाँ जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। अमीर खां, बहुत बढ़िया, फटाफट से उत्तर दो। देखो फैयाज आपको पता ही आगरा घराने से थे, बड़े गुलाम अली जी पटियाला से थे, बचा कौन? उस्ताद अमीर खां। कौन बचे? उस्ताद अमीर खां बचे, ठीक है, कौन बचे? अमीर खां। यही सही उत्तर भी है। अगला प्रश्न बताओ जल्दी से। कह रहा है टप्पा शैली का उद्गम किस प्रांत में हुआ? टप्पा, बिहाग, Bihar, तमिलनाडु, पंजाब, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी से बताओ, बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से बताओ, जल्दी से, जल्दी से, फटाफट से उत्तर दो, जल्दी से बताओ, जल्दी जल्दी। बिहाग, तमिलनाडु, फिर बिहाग ही निकल रहा है, ये बिहाग राग नहीं जा रहा है, जल्दी से बताइए। हम्म, क्या हो जाएगा सही उत्तर? पंजाब। क्या हो जाएगा सही उत्तर? पंजाब। किसने किया टप्पा शैली का निर्माण, वो भी बता दो। टप्पा शैली का निर्माण प्रवर्तक कौन थे इसके, जल्दी से बताओ। बिस्मिल्लाह खां कौन सा वाद्य बजाते थे? सितार, शहनाई, बांसुरी, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी से, जल्दी से बताओ। सितार तो आपको पता ही है, सबसे प्रसिद्ध पंडित रविशंकर, हालांकि बहुत सारे लोग हैं, पंडित रविशंकर इनमें से एक हैं। शहनाई बजाते थे, ठीक है ना। बांसुरी के लिए पता है हरिप्रसाद चौरसिया जी। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न का उत्तर दो जल्दी से। उस्ताद अमजद अली खां, शहनाई वादक, सितार वादक, तबला वादक, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दो, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी क्या हो जाएगा। उस्ताद अमजद अली खां, हम्म, मियाँ शोरी, अच्छा, इसका उत्तर होना चाहिए उपयुक्त में से कोई नहीं। पूछो क्यों? क्योंकि अमजद अली खां क्या बजाते हैं? सरोद बजाते हैं। क्या बजाते हैं? सरोद बजाते हैं। क्या बजाते हैं ये? सरोद, ठीक है। और जो कि मुझे बहुत पसंद भी है, सरोद मुझे बहुत पसंद है। कर्नाटक तथा हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में समान रूप से प्रयोग होने वाला राग, ऐसा राग जो दोनों में समान रूप से, मतलब उसके स्वर समान, उसका नाम समान, बिल्कुल एकदम डिक्टो ऐसे ही गाया जाता है यहाँ भी और वहाँ भी। हाँ बिल्कुल, गुलाम नबी शोरी। अच्छा, हंसध्वनि, दरबारी कानड़ा, मारू बिहाग, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर? जल्दी से उत्तर दो सभी लोग। राग से बचा लूंगी, चिंता मत करो। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। इसका सही उत्तर होगा हंसध्वनि। हंसध्वनि ऐसा राग है जो दोनों जगह एक जैसा बजाया जाता है, बिल्कुल गाया बजाया जाता है। स्वरों की क्रमबद्धता, वर्ण, क्रिया, अलंकार, इनमें से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से, जल्दी जल्दी उत्तर दो सभी लोग। स्वरों की क्रमबद्धता को क्या कहेंगे आप? जल्दी से बताइए, उत्तर जल्दी जल्दी देना है। स्वरों की क्रमबद्धता, फटाफट से उत्तर। हाँ अगला बताओ जल्दी से, स्वरों की क्रमबद्धता क्या होती है? कोई बात नहीं, जरूरी थोड़ी अगली बार पूछ ले तो। अलंकार, सही बात। देखो, स्वरों का समूह कहलाता है वर्ण, जो कि अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं, लेकिन स्वरों का क्रमबद्धता, अगर क्रमबद्धता के बारे में बात कह दे तो क्या हो जाएगा? अलंकार हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, किस ताल में सम खाली से प्रारंभ होती है? तीन ताल, रूपक ताल, तिलवाड़ा ताल, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताओ, फटाफट से उत्तर दो सभी लोग। किस ताल में सम खाली से प्रारंभ होती है? जल्दी से बताओ फटाफट, जल्दी जल्दी जल्दी। उत्तर ऐसे दौड़ दौड़ के देना है, जल्दी से बताओ, फटाफट से उत्तर दो सभी लोग। हम्म, क्या हो जाएगा? रूपक हो जाएगा। लेकिन एक बात बताऊं रूपक ताल के विषय में, ज्यादातर जो विद्वान लोग हैं वो रूपक ताल को खाली सम से नहीं मानते। हाँ, ऐसा माना जाता है कि कुछ लोग मान रहे हैं तो इसका जवाब ये हो जाएगा, लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि बजाने वाला बजाता तो सम से ही है, वो बीच से सम उठाएगा, बीच से ताल शुरू करेगा तो बात तो वही है, वो मान तो उसको सम ही रहा है और सम मान रहा है तो खाली कैसे हो सकती है, ठीक है, इस वजह से। लेकिन है वैसे रूपक ही है, ठीक है। हाँ, अगला देखो, अगला प्रश्न देखो, प्रश्न संख्या 101। समय सिद्धांत के अनुसार पूर्वांगवादी रागों का समय 12 बजे दोपहर से रात के 12 बजे, 12 बजे रात से दोपहर के 12 बजे, 4 बजे शाम से 10 बजे रात के, या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से, जल्दी से बताओ फटाफट से। हाँ बिल्कुल, जल्दी से बताओ फटाफट फटाफट। हाँ बंद बोल की ताल है, जल्दी जल्दी बताओ। अस्सी अस्सी क्वेश्चन होंगे ममता, म्यूजिक में अस्सी क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। चालीस क्वेश्चन आपके जनरल के रहेंगे। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। देखो इसका सही उत्तर जो बी लगा रहे हैं ना, फेंक के मारूंगी खींच के कुछ, समझ रहे हो ना, क्या होगा इसका सही उत्तर? ए होना चाहिए। पूछो क्यों होगा? पूर्वांगवादी राग पूछ रहा है। पूर्वांगवादी राग कब गाए जाते हैं? दिन के बारह बजे से, दिन के बारह से रात के बारह, और दिन के बारह दोपहर में बजते हैं, बजते हैं कि नहीं बजते हैं? और रात के बारह कब बजते हैं? समझ में आ रहा है? इसका उत्तर बी नहीं होगा। बहुत सारे लोगों ने इसका उत्तर बी लगाया होगा, लेकिन ये गलत है। अब पूछो क्यों गलत है? क्योंकि दिन के बारह से रात के बारह का समय पूर्वार्ध होता है, और इसी में गाए जाने वाले जो राग होते हैं वो पूर्वांगवादी राग होते हैं, उनका पूर्वांग प्रधान माना जाता है। आई बात समझ? हाँ ठीक। अगला देखो, ध्रुपद के लिए कौन सा वाद्य उपयुक्त होता है? ध्रुपद के लिए कौन सा वाद्य उपयुक्त होता है? पखावज, तबला, ढोलक, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं? बताओ जल्दी से, जल्दी से बताओ। बहुत सही, बताओ जल्दी से क्या होगा? ध्रुपद के लिए कौन सा वाद्य? पखावज। बड़ा गंभीर बजता है पखावज। सुना है किसी ने पखावज बजते हुए? जब पखावज बजता है मंदिर में या मृदंग बजता है तो ऐसे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, पखावज। चलो अगला देखो, इससे कौन सा थाट बनेगा? सार, पहली बात तो जब थाट बताया जाता है तो कोमा नहीं लगाया जाता, खैर कोई बात नहीं, बीपीएससी कुछ भी कर सकती है, उससे तो मतलब ही नहीं है। सा रे ग म प ध नी सा, पहली बात तो ये कि सा पे क्यों छोड़ा, ये भी गलत है, पर ठीक है यहाँ बीपीएससी की गलतियां नहीं निकालेंगे, यहाँ सीधा प्रश्न बताएंगे। सा रे ग म प ध नी, इनसे कौन सा थाट? कल्याण, मारवा, आसावरी, को एक से अधिक या कोई नहीं। देखो सा कोमल, ग और नी कोमल है, बाकी सभी स्वर शुद्ध हैं। क्या हो जाएगा? जल्दी से बताओ, फटाफट से उत्तर दो, क्या हो जाएगा? हम्म जल्दी से बताओ क्या होगा उत्तर। काफ़ी होगा, और काफ़ी तो यहाँ दिया ही नहीं गया, न कल्याण है, न मारवा है, न आसावरी है। उपयुक्त में से कोई नहीं उत्तर होगा क्योंकि ये काफ़ी थाट है। छाड़ो छाड़ो छैला मोरी बैया, दुखत मोरी नरम कलाई, कैसे तुम कैसे तुम निडर लाल मगर रोकत पराई, छाड़ो छाड़ो छैला मोरी बैया। मुगले आजम के संगीत की रचना एस एन त्रिपाठी, मदन मोहन, नौशाद, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। किसी के इश्क में दुनिया लुटा कर हम भी देखेंगे, अजी हाँ हम भी देखेंगे, घड़ी भर को तेरे नज़दीक आकर हम भी देखेंगे, अजी हाँ हम भी देखेंगे। आ बहन और मोहब्बत बेगाम लेके आई है, घड़ी भर को गलियाँ मुस्कुराई है। बहुत बेहतरीन कवाली लगती है मुझे ये, बहुत ज़्यादा बेहतरीन। इसको याद करने की कोशिश की थी मैंने लेकिन हो नहीं पाई। सही उत्तर हो जाएगा नौशाद। इस पे तो बहुत, इसके पीछे एक छोटी सी कहानी है, किसी दिन सुनाऊंगी मैं, ठीक है, क्योंकि मुझे इस तरह की चीज़ों का शौक रहा है, है ना। किसी दिन आराम से बताऊंगी इसके बारे में। बहुत अच्छी कहानी है कि कैसे बनी थी मुगले आज़म। बहुत कठिनाई हुई थी मुगले आज़म में और इसका संगीत बनने में भी। खैर, पॉडकास्ट तुम लोग सुनते नहीं हो ना कभी, वरना ऐसी छोटी छोटी चीज़ों से बड़ा मज़ा आता है सुनने में ना, अच्छी होती है। देखो कह रहा है ठुमरी गायन शैली का संबंध उस्ताद अमीर खान, नवाब वाजिद अली खान शाह या मियाँ शोरी या इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। मियाँ शोरी तो पता ही है आपको। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा, जल्दी से बताओ फटाफट से, जल्दी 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 उत्तर दो, जल्दी दो, जल्दी दो, फटाफट से उत्तर दो, जल्दी से बताओ फटाफट से क्या हो जाएगा। बिल्कुल वाजिद अली शाह। क्या हो जाएगा? वाजिद अली शाह। मैंने आप लोगों को बताया था ना शतरंज के खिलाड़ी, याद होगा। हाँ, जब प्यार किया तो डरना क्या, जब प्यार किया तो डरना क्या। पंडित रविशंकर सितार के किस घराने से? सेनिया, मैहर, गौरीपुर, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दो सभी लोग, जल्दी से जल्दी से।
हाँ, सोलह साल लगे, एकदम सही बात। जल्दी से बताओ। हम्म, लखनऊ के नवाब क्या हो जाएगा? मैहर घराने से थे, मैहर घराने से उन्होंने सीखा था, ठीक है, मैहर घराना। एक चीज और, ये गत शैली के वादक थे, गत शैली बजाते थे, ठीक है ना। मसीत खानी, रजा खानी गते जो होती हैं, एक गत शैली होती है और एक होती है आपकी कौन सी शैली? ख्याल शैली, जो ख्याल शैली से बजाते हैं, जिसमें राग सुनाई दे, तो वो ख्याल शैली होती है, ठीक है। ये गत शैली के थे। बड़ा ख्याल गायन के लिए कौन सी लय उपयुक्त है? विलंबित, द्रुत, मध्य, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। हम्म, नैया मोरी भाई पुरानी खेवट सदा आ मतवा, पता ही होगा राग देसी है ना, बिल्कुल। अगला बताओ, गायकी अंग से सितार बजाने वाले कलाकार? रविशंकर, देबू चौधरी, उस्ताद विलायत खां, इनमें से एक से अधिक या कोई नहीं। जल्दी से बताओ उत्तर क्या होगा, फटाफट से उत्तर दो सभी लोग। हम्म, पा आ, आलना गढ़वा आ, आ रे बढ़ई, ऐसे करके है ना वो, कौन सा है ये देखो याद नहीं आ रहा कौन सा है। गायकी अंग, गायकी अंग से बजाते थे उस्ताद विलायत खां। मैंने बताया ना गायकी अंग को ही ख्याल अंग कहते हैं। ख्याल अंग से बजता है और गत अंग से बजता है। गत शैली और ख्याल शैली दो शैलियां होती हैं, ठीक है, दो शैलियों से वादन होता है। तो पंडित रविशंकर जी तो गत शैली से बजाते थे। किस शैली से? गत शैली से। तो ये तो उत्तर नहीं हो सकता, देबू चौधरी उत्तर नहीं, उस्ताद विलायत खां बजाते थे ख्याल शैली से। और बता रही हूँ कौन कौन, देखो शाहिद परवेज हो गए और रईस, रईस खां हो गए। इनके अलावा शाहिद परवेज और, और क्या हो जाएंगे, रईस खां। ये दोनों भी किससे बजाते थे? ख्याल शैली या कह लो कि आपकी गायकी अंग से बजाते थे। मतलब समझ में आता था कौन सा राग बज रहा है, ठीक है, हाँ बिल्कुल। और पंडित रविशंकर किससे बजाते थे? गत शैली से। इसके अलावा निखिल बनर्जी, एक निखिल बनर्जी भी हैं, वो भी किससे बजाते थे? गत शैली से, निखिल बनर्जी। तो ये कौन से हो जाएंगे? ये हो जाएंगे आपके गत शैली वाले, ठीक है, याद रख, इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये गत शैली वाले हैं, ठीक है। और ये दोनों और ये, ये सभी गायकी अंग वाले हैं। ले लो उसका स्क्रीनशॉट जल्दी से फटाफट से, ठीक है, याद रखना, अगला नाम हो सकता है इनमें से पूछ ले। चलो अगला देखो, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? लोक संगीत में कौन सा राग विकसित हुआ है? श्याम कल्याण, पहाड़ी, मधुवंती, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। जारेगा पर अब तो भूपाल याद आ रहा है। नहीं नहीं, एक वो है ना, आ, आपने सुना होगा शायद, हुस्न पहाड़ों का, या फिर वो हिटो दीदी ओए होए हिटो बोला हिटवे पैना घास कटाना पारे टाना हिटो दीदी। और एक एक वो भी है, आ आ, क्या हो जाएगा? पहाड़ी। ठीक है, सब पहाड़ी में, बिल्कुल बिल्कुल पहाड़ी राग। अगला देखो, कलावंत, इसका तो उत्तर गलत होना ही नहीं चाहिए, कम से कम पचास बार से ज़्यादा बार सुन चुके हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। <coughs> ध्रुपद, ठुमरी, टप्पा, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी से बताओ, 120 क्वेश्चंस हैं ये टोटल होने वाले हैं प्रश्न, जल्दी जल्दी बताओ बस। हाँ इजी है ही, इसलिए इजी लग रहे हैं। जल्दी, बिल्कुल। हम्म, गोरी तेरा गाँव बड़ा प्यारा, मैं तो गया मारा आके यहाँ रे, याद आ रहा है? बोल रहा था कल वो मुझसे, ये ये सभी को याद होंगे है ना? हम्म, क्या हो जाएगा सही उत्तर? ध्रुपद गायक को कहा जाता था कलावंत। ठीक, अगला प्रश्न, कथक नृत्य कहाँ का है? कथक उत्तर भारत, केरल, तमिलनाडु, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर गलत नहीं होना चाहिए, जल्दी से बताओ, फटाफट से बताओ क्या हो जाएगा उत्तर। बोल रहा था कल वो मुझसे, हाथों में मेरा हाथ लिए चलते रहेंगे, सुख दुख के हम सारे मौसम साथ लिए, बोल रहा था कल वो मुझसे। क्या हो जाएगा सही उत्तर? उत्तर भारत। और उत्तर भारत में भी मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश, ठीक है, मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश, ठीक है। हाँ, अगला, पश्चिमी संगीत मेलोडी पर आधारित है, श्रुति पर आधारित है, हारमोनी पर, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताओ। <coughs> गला बहुत खराब है भाई, मैं गा रही हूँ, डर लग रहा है मुझे कि मैं गला खराब ना कर लूँ अपना। जल्दी से बताओ फटाफट से, जल्दी से जल्दी से।
जल्दी से जल्दी से फटाफट से बताओ क्या हो जाएगा। हम्म, जल्दी से उत्तर दो, क्या हो जाएगा इसका उत्तर? हम्म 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 जल्दी से बताओ। देखो हारमोनी पर कौन है? पाश्चात्य, और मेलोडी पर हमारा जो भारतीय संगीत है वो मेलोडी पर आधारित है, ठीक है, और हारमोनियम पर है आपका पाश्चात्य संगीत। क्या हो जाएगा सही उत्तर? सी सही उत्तर होगा, ठीक है। हाँ बिल्कुल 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 एकदम। अगला उत्तर दो जल्दी से, क्या हो जाएगा? भारत रत्न सम्मान किसे मिला है इन चारों में से? देख रहे हो भारत रत्न से ही दो प्रश्न आ गए। लता मंगेशकर, मोहम्मद रफ़ी, उस्ताद जाकिर हुसैन, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी से बताओ। गम प ग म रे सा। जल्दी से बताओ। मैं कह रही थी ना कामोद का क्या है? कामोद का है ग म प ग म रे सा, सा रे प म प ध प ग म प ग म रे सा। ये स्वर संगतियां होती हैं ना। देखो एकदम से याद आ गया, याद आ गया तो मैंने बता दिया। हम्म, जब शाम ढले आना, जब दीप जले आना। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? संकेत मिलन का भूल न जाना, मेरा प्यार न बिसराना। जल्दी से बताओ फटाफट से, जल्दी जल्दी जल्दी, क्या हो जाएगा उत्तर? बिल्कुल लता मंगेशकर। इनको क्या मिला है? इनको पद्म क्या मिला है? पद्म भूषण की विभूषण? जल्दी से बताओ। हाँ बिल्कुल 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 2001, एकदम ठीक बात। इनको क्या मिला है जाकिर हुसैन जी को? जल्दी से बताओ। जाकिर हुसैन जी को पद्म विभूषण मिला है, ठीक है, पद्म विभूषण। हालांकि आपसे संगीत के बारे में पूछा जाएगा तो पद्म विभूषण या फिर आपको भारत रत्न ही पूछने को देगा। चलो ये बताओ, गा मा प गा मा रे सा, ये स्वर किस राग में? यमन, भूपाली, बिहाग, इनमें से एक से अधिक या कोई नहीं? जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। ग मा प ग मा ग ग मा प ग मा ग रे सा। हम्म ठीक है, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी क्या हो जाएगा उत्तर?
फटाफट से उत्तर दो, जल्दी जल्दी जल्दी। क्या हो जाएगा? देखो एक तो इसमें सारे स्वर शुद्ध हैं, तो यमन, यमन आपका, और यमन और भोपाल, भोपाली तो हो नहीं सकता क्योंकि इसमें सारे सारे गा प मा, सारे गा प ध सा, इसमें मा आ रहा है तो भोपाली तो नहीं होगा। यमन भी नहीं हो सकता, नी रे गा मा, मा तीव्र होना चाहिए था, यहाँ पर मा शुद्ध है तो यमन भी नहीं हो सकता। क्या है? बिहाग इसका सही उत्तर है। ठीक है, क्या हो जाएगा सही उत्तर? बिहाग। ठीक है, बिलावल थाट से लिख लेना, थाट भी बिलावल, सारे स्वर शुद्ध। आगे अगला देखो, किस ताल में सभी विभागों के रूप असमान है? आड़ा चार ताल, दादरा, धमार, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं? जल्दी से बताओ। हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, फटाफट से उत्तर दो, जल्दी जल्दी उत्तर बताओ सभी लोग। किस ताल में सभी विभागों के रूप असमान हैं? आड़ा चार ताल, दादरा, धमार, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। ये दोबारा से रिपीट हो गया प्रश्न, देख रहे हैं ना आप लोग, रिपीटेड प्रश्न है, बस तरीका बदल गया ना। देखो, विभागों के रूप असमान हो या सभी विभागों विभागों में बराबर मात्राएं ना हो, एक ही साथ तो है, है ना। मैं आपके साथ सब सॉन्ग पर तबला बजाऊंगा और ज़रूर जितना गाना मैं आपको बोलता हूँ और रिकॉर्ड करेंगे। बिल्कुल सुमित, ज़रूर ज़रूर आना, मैं इंतज़ार करूँगी। चलो, सभी विभागों के रूप असमान है, किसमें? धमार में है भैया, है ना, धमार में है। सही उत्तर क्या हो जाएगा? धमार इसका सही उत्तर हो जाएगा। बाकी अगर आप किसको देखेंगे, दादरा को देखेंगे तो तीन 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 तीन, और आड़ा चार ताल को देखेंगे तो क्या हो जाएगा? इसमें तो सात विभाग होते हैं, दो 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 दो, कितने दो हो गए? एक और दो, ठीक है। और ये संपदी ताले हैं। चलिए अगला, चैती किस राज्य का लोकगीत है? चैती राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से हरेंद्र, अभी नोटिफिकेशन आने दो फिर क्लियर कर दूंगी, ठीक है। जल्दी से बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी, फटाफट से उत्तर, जल्दी से बताओ। आप लोग सिलेक्शन लेके आओ, फिर हम लोग एक संगोष्ठी रखेंगे ज़रूर, I promise. पर मुझे सिलेक्शन चाहिए एकदम बड़े स्तर पर, फिर करेंगे धमाल, ठीक है। फिर करेंगे एक अच्छा सा प्रोग्राम, जो जो भी वाद्य बजा पाए, जो जो भी वाद्य बजाना जानता हो ज़रूर।
एक मन था मेरे, बिल्कुल उत्तर प्रदेश। देखो अगर Bihar भी होता तो Bihar भी होता इसमें, लेकिन Bihar ऑप्शन में दिया नहीं है इसलिए उत्तर प्रदेश मानेंगे, ठीक है। उत्तर प्रदेश और Bihar, पूर्वी उत्तर प्रदेश और Bihar, वैसे मुख्य तौर पर तो चैती गाई जाती है पूर्वी उत्तर प्रदेश में। अगला देखो प्रश्न 117, किस राग के आरोह में रे ध स्वर प्रयुक्त नहीं होते? अलैया, बिलावल, यमन, बिहाग, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दो। एक मन था मेरे पास जो अब खोने लगा है, पाकर तुझे आए मुझे कुछ होने लगा है। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से जल्दी से फटाफट से उत्तर क्या होगा, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ क्या हो जाएगा उत्तर। बिल्कुल बिहाग में, बिहाग में आरोह में रेधा वर्जित होता है, आरोह में रे ध वर्जित होता है, ठीक है, सही उत्तर हो जाएगा बिहाग। अगला थाट बिलावल, मध्यकालीन युग में क्या हुआ? तार की लंबाई के आधार पर स्वर की स्थापना हुई। ऋचा, ये देखो ऋचा गलत लिखा है, ये होगा ऋचा गान, ठीक है, ऋचा गलत लिखा हुआ है, ऋचाएं, ऋचा गान परंपरा, राग शब्द का प्रयोग, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या होगा, जल्दी से, फटाफट फटाफट फटाफट, जल्दी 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 जल्दी, क्या होगा उत्तर? प्रश्न ज्यादा नहीं बचे हमारे, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। हरि कुमार जी होगा, जल्दी ही स्टार्ट होगा, एक बार फिफ्टी परसेंट syllabus हो जाने दो, ठीक है, जल्दी से बताओ फटाफट से। देखो राग शब्द का प्रयोग सब सर्वप्रथम किस ग्रंथ में हुआ ये भी बताना, प्रश्न पूछा जा सकता है। इसकी सही हो जाएगी, एक ही विकल्प है, तार की लंबाई के आधार पर स्वर की स्थापना। किसने दी? अहोबल ने, संगीत पारिजात लिखकर, ठीक है, संगीत पारिजात में उन्होंने बताया स्वर की लंबाई के आधार पर, ठीक है, बिल्कुल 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 सही बात। मतंग कृत वृहद बृहद देशी, मतंग ने पहली बार अपनी पुस्तक बृहद देशी में परिचय दिया किसका? परिचय दिया राग शब्द के प्रयोग का, ठीक है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अगला देखो, आधुनिक काल में शुद्ध और विकृत कुल संगीत के स्वर दस, ग्यारह, बारह, एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या होगा, जल्दी से उत्तर दो फटाफट से। आधुनिक काल में शुद्ध और विकृत कुल संगीत के स्वर कितने हैं? भाई ये तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। हम्म, सात सुरों का बहता दरिया तेरे नाम तेरे नाम। सात सुर तो ऐसे ही हो गए शुद्ध, और पांच क्या हो गए? इन्हीं के रूप विकृत। पांच में से चार हो गए कोमल और एक हो गया तीव्र। तो क्या हो जाएगा सही उत्तर? बारह, सी। ठीक है, अगला प्रश्न, Bihar राज्य की एक प्रसिद्ध लोकगीत की गायन शैली बतानी है। सोहर, मिर्जा, नाटी, एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से बताओ। देखो गाना बुरा नहीं होता, गाना अच्छी चीज़ है, अगर आप गा रहे हो तो ये अच्छी चीज़ है, इसमें खराब क्या है? गाना मत छोड़ो, बस गले का ध्यान रखो। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से बताओ। ऋचाएं सामगान में होती थी, है ना, सामगान। जल्दी से बताओ, ऋचाओं का गायन किया जाता था सामगान में। फटाफट से उत्तर दो। सोहर गाया जाता है, बिल्कुल सोहर। और नाटी कहाँ का, सॉरी नाटी कहाँ गाया जाता है, जल्दी से बताओ। हम्म, क्या हो जाएगा? नाटी गाया जाता है आपका हिमाचल में। ठीक है, हिमाचल में नाटी गाया जाता है। चलो बहुत बढ़िया। तो आज के प्रश्न हो गए। कैसा लगा आज के प्रश्न करके, पहले मुझे ये बताओ, मजा आया आज के प्रश्न करने के बाद? आज हमने दो घंटे में अस्सी प्रश्न निपटाए हैं, मालूम है बिड़ू कितने प्रश्न हो गए हमारे आज? अस्सी प्रश्न हो गए, है ना? हाँ, very good very good very good very good very good. आनंद आया कि नहीं प्रश्न में? ये मैं आपको आज बिल्कुल सेंड कराऊंगी, हर हालत में आपको ये प्रश्न पत्र पहुंच जाएगा, निश्चिंत रहना सभी लोग, ठीक है। ये प्रश्न पत्र आपको दे दिया जाएगा। अच्छा, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं तैयारी कर रहे हैं, मौजा ही मौजा, मजा आया, लग रहा है कॉन्फिडेंस आ रहा है कि कर लोगे। हाँ <laughs> ऐसे ही आएगा, चिंता मत करो, इससे ज़्यादा टफ नहीं आएगा, मैं कह रही हूँ, विश्वास रखो। अब देखो अड़सठ तो तुम्हारे मजाक मजाक में आ गए, आ गया ना। अब सोचो इतने में ही हो गया तो बाकी क्या ही होगा। समझ रहे हो ना तुम लोग, समझ रहे हो विनोद? हाँ बहुत अच्छा, ऐसे ही बहुत अच्छा लगता लगता रहना चाहिए। तीन बजे भी क्लास होनी है और नौ बजे भी, ध्यान रखना। आज थ्री पी एम पर भी क्लास है विशेष, और 9 पीएम पर भी क्लास है विशेष। तो गलती से भी किसी ने एक भी क्लास छोड़ी तो समझो मार पड़ेगी बहुत। जब तक सिलेक्शन नहीं हो जाता अगर किसी ने क्लास छोड़ी तो मार मार के एकदम ठीक कर देना है, समझ रहे हो ना? हाँ बिल्कुल, तीन बजे है और नौ बजे है, दो आपकी क्लासेस होंगी। एक चीज़ और बता दूं, अगर तैयारी कर रहे हो टीजीटी या पीजीटी की तो आपको पता ही है आपको क्या करना है। अयाची बैच चल रहा है, ज्वाइन कर सकते हो। अयाची बैच ज्वाइन करने का तरीका आपको पता ही है, टीजीटी के लिए अलग है और पीजीटी के लिए अलग है वो बैच, ठीक है। तो दोनों में से कोई भी बैच आप ले सकते हो, कोई भी बैच ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करने का तरीका बता रही हूँ, सर्च करना गूगल पर अड्डा 247, सर्च करोगे तो क्या हो जाएगा, सर्च करोगे तो ये ऑप्शन खुल के आएगा, इस पर क्लिक करना। क्लिक करोगे तो ऊपर देखो ऑल कोर्सेज लिखा होगा, इस पर क्लिक करना। इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा फेस खुल के आएगा। यहाँ स्टेट एग्जाम, क्योंकि Bihar की बात हो रही है, स्टेट एग्जाम में पहला स्टेट आपका Bihar ही दे रखा है, तो Bihar पर क्लिक करना। क्लिक करोगे तो देखो ऐसे लिखा आएगा शिक्षक भर्ती नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ। हमें क्या करना है, हमें करना है नाइन टेंथ पर जैसे मान लो क्लिक, मतलब कि टीजीटी के लिए, ठीक है। हाँ, चालीस नंबर के लिए भी बिल्कुल होगा, बेफिक्र रहो, मैंने कहा ना तो बिल्कुल होगा, ठीक है। हाँ, दस घंटे की मेहनत कमाल, बिल्कुल, अरे बेफिक्र रहो, मैं कह रही हूँ ना, आज समय दे रहे हो, कल ये समय तुम्हें समय देगा, ध्यान रखना मेरी बात, ठीक है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अब देखो जैसे ये आपको बैच दिख जाएगा, यहाँ पर ये दे रखा है बैच, इसमें आपको लाइव और रिकॉर्डेड दोनों लेक्चर्स मिलेंगे, सारे सब्जेक्ट्स मिलेंगे, तैयारी डीएसएसबी की हो, ईएमआरएस की हो, चाहे आपकी यूपी की हो, चाहे केवीएस एनवीएस की हो, और बीपीएससी तो हमारा है ही, बीपीएससी का तो कुछ कहना ही नहीं है, ठीक है। और बता रही हूँ क्या हो जाएगा, इस पर क्लिक करो, क्लिक करोगे तो क्या हो जाएगा, ऐसे करके ऑप्शन खुल के आएगा, ठीक है। ये देखो बैच लिखा है, इसमें छः महीने की वैलिडिटी होगी, छः महीने तक आप रिकॉर्डेड लेक्चर भी देख सकते हो और लाइव तो आपके हैं ही, लाइव तो जब तक आपकी क्लास चलेंगी चलेंगी, फिर रिकॉर्डेड आपके पास छः महीने तक रहेगा, खूब देखना आराम से, सारी चीज़ें दो बार नोट कर लो एक की बजाय, ठीक है। हाँ, आज यूट्यूब पर ही क्लासेज हैं सारी, आज तीन बजे भी और रात को नौ बजे भी यूट्यूब पर ही हैं दोनों क्लासेस, ठीक है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बेफिक्र रहो, हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा, वो भी हो जाएगा, चालीस नंबर भी हो जाएगा, बेफिक्र रहो, ऐसे बीच में नहीं छोड़ूंगी किसी भी तरह से। जनरल सब्जेक्ट सारे इसमें मिलेंगे आपको, ठीक है। लैंग्वेज पेपर आपको इसमें मिलेगा, हिंदी इंग्लिश दोनों, मैथ्स रीजनिंग जीके जीएस सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड होगी, और साथ ही साथ आपको इसमें म्यूजिक तो मिल ही रहा है, तो म्यूजिक के लिए तो कोई किताब खरीदने की ज़रूरत ही नहीं है, एक किताब मत खरीदना, जितना करा रही हूँ केवल उतना ही कर देना, ठीक है। चलिए कैसे ज्वाइन करना है, बाय नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना, क्लिक करोगे ऐसे फेस खुल के आएगा, यहाँ सीधे कंटिन्यू मत करना वरना दो हज़ार का चला जाएगा। क्या करना है, एंटर कूपन कोड की जगह वाई सात सौ चालीस जो कि मेरा टीचिंग कोड है वो अप्लाई करना। अप्लाई करोगे अट्ठारह सौ उनतालीस रुपये में आपको दिख जाएगा। अगर आप लोग इससे भी कम में बैच चाहते हो, मतलब कि बैच चाहते हो सत्रह सौ उनसठ रुपये में, तो सत्रह सौ उनसठ रुपये में भी ये बैच आपको पड़ सकता है। कैसे पड़ेगा सत्रह सौ उनसठ में? ऐप डाउनलोड करना अड्डा 247 का। ऐप डाउनलोड होगा आपका प्ले स्टोर से। प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करो। डाउनलोड करने के बाद में उसमें सेम प्रोसेस, जब आप सेलेक्ट करोगे तो Bihar सेलेक्ट करना स्टेट एग्जाम में, और उसके बाद अयाची म्यूजिक ढूंढोगे तो वहाँ पर कॉइन्स होंगे, कॉइन्स लगा लेना और वाई सात सौ चालीस मेरा टीचिंग कोड लगा लेना, दोनों लगा लोगे तो ये बैच आपको सत्रह सौ उनसठ रुपये में पड़ जाएगा। ठीक है, चलिए अब मिलेंगे, दस बज गए हैं, आज का काम हमारा समाप्त हुआ। आप सभी लोगों को अभी के लिए गुड बाय। तीन बजे मिलेंगे आप सभी लोगों को। नमस्कार और दुर्गा पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं। पूजा मेरी भी नहीं हुई है भाई, हम भी, हमें भी अभी मंदिर जाना है। हम अभी मंदिर गए कहाँ, चार बजे, तीन चार बजे सोकर और सुबह छः बजे उठकर मंदिर जाने का न, जाना नसीब नहीं हो रहा। आप ही हमारे मंदिर हैं और आप ही हमारे ईश्वर हैं। फिलहाल तो अगर आप एग्ज़ाम पास कर लेते हैं तो मेरी इलाज बच जाएगी, ईश्वर मेरी इलाज बचा लेंगे। चलिए मिलेंगे आप सभी लोगों से तीन बजे। नमस्कार।